Okay, so good morning all of you. CM2, मेरा ऑडियो एकदम क्लियर है ना? ऑडियो वीडियो पैड एकदम सब क्लियर है ना? ऑनलाइन में जो लोग भी है प्लीज आप लोग हैंड रेज करके या फिर माइक का यूज कर सकते हैं, चैट बॉक्स का यूज, ठीक है। कहीं पर अगर कोई भी दिक्कत हो तो आप लोग बता सकते हैं मेरे को, ठीक है। Financial engineering and loss reserving, ठीक है, financial engineering and loss reserving. Basically ये एक ऐसा पेपर है जिसमें स्टॉक मार्केट्स का बहुत ज्यादा यूज है, ठीक है। ये बैग किसका है? अपने बगल में रखो, एक जगह पे तुम बैठेगा, एक जगह पे तुम्हारा बैग बैठेगा, ठीक है। सो, मैं आप लोग को एक ब्रीफ इंट्रो देता हूं कि ये पेपर में अपने को क्या करना है, ताकि हम लोग को डे वन से पता रहे कि अपने को कैसे क्या मूव करना है। आज ही हम लोग डिसाइड कर लेंगे कि आ, हम लोग को लाइव में क्या-क्या टॉपिक्स करने हैं, हम लोग को रिकॉर्डेड में क्या-क्या टॉपिक्स करने हैं, किस तरीके से हम लोग प्रोसीड करेंगे, ताकि हम लोग का जो सिलेबस है, हम लोग का जो फुल सिलेबस है वो एक बार, my personal target is June end और जुलाई फर्स्ट वीक, ताकि क्या है अपने पास में प्रैक्टिस के लिए एम्पल स्कोप रहेगा, ठीक है। तो CM2 का पहले एक फील ले लो। CM2 is a paper on stock markets, जैसे कि इसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। हम लोग इसमें, और प्लीज आगे से कोई लेट मत आना, ठीक है, चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, लेट मत आना, दस मिनट पहले आके बैठ जाना, रिवाइज करते रहना। तो अब जैसे CM2 में मेनली हम लोग जो पढ़ेंगे दैट इज, uh, सबसे पहले शेयर प्राइसेस के बारे में पढ़ेंगे। एंड ये जो पेपर है ना, ये मॉडल्स के ऊपर में पेपर है। अब जैसे बहुत सारे मॉडल्स है जिससे हम लोग शेयर प्राइसेस को प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसमें हम लोग यूज करेंगे स्टोकास्टिक कैलकुलस या फिर ब्राउनियन मोशन, ठीक है। सो बेसिकली जो शेयर प्राइस का ग्राफ होता है अगर हम लोग देखेंगे तो वो बहुत ज्यादा ऐसा स्विगली होता है, राइट। बट एक जो वेल डिफाइंड स्लोप होता है, वेल डिफाइंड जो कर्व होता है, तो उसमें आप देखोगे कि अब जैसे मान लो मैं आपको बोलता हूं ऐसा ग्राफ है या फिर अगर ऐसा ग्राफ है, तो इस सब ग्राफ में ना आप बेसिकली स्लोप डिफाइन कर सकते हो।
ठीक है। बट जो शेयर प्राइस का ग्राफ होता है वो बहुत ही उबड़ खाबड़ होता है, तो उसको बेसिकली मॉडल करने में बहुत ज्यादा डिफिकल्टीज आती हैं, ठीक है। तो ये एक चीज हो गया। तो हम लोग इसीलिए स्टोकास्टिक कैलकुलस का यूज करते हैं। स्टोकास्टिक कैलकुलस का मतलब क्या होता है? रैंडमनेस। आज जैसे शेयर प्राइस है, मान लो आईटीसी है, तो वो एक साल लगभग 200 पे ट्रेड कर रहा था, बट धीरे अचानक से ऐसा आया कि वो 200 से 250 गया, 250 से 300 गया, 400, अभी 430 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो बेसिकली अगर आप लोग देखेंगे तो ये जो रैंडमनेस है, तो शेयर प्राइस मॉडल्स हम लोग को पढ़ने हैं। अब शेयर के ऊपर में ना बहुत सारे डेरिवेटिव्स बने हैं, ठीक है। शेयर के ऊपर में बहुत सारे डेरिवेटिव्स बने हैं, जैसे कि फ्यूचर्स हो गया, ऑप्शंस हो गया, तो इन सब का प्राइसिंग कैसे होता है, ठीक है। हम लोग को समझना पड़ेगा कि वोलैटिलिटी क्या होता है, ठीक है। हम लोग को समझना पड़ेगा कि वोलैटिलिटी क्या होता है। आज आप लोग देखेंगे बहुत सारे आपके फैमिली मेंबर्स होंगे जो लोग फ्यूचर्स ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा मार्केट्स वॉलेटाइल है एंड उसके ऊपर में जो डेरिवेटिव्स बनते हैं वो भी बहुत ज्यादा वॉलेटाइल होते हैं, ठीक है ना। तो आज के दिन पे लोगों को रिस्क के साथ खेलने में बहुत मजा आता है, बोले तो रिस्क के साथ खेलने में बहुत मजा आता है, ठीक है ना। आज जैसे पहले क्या होता था, लोग अपना पैसा फिक्स डिपॉजिट में लगाते थे, सौ रुपया लगाया, एक साल बाद एक सौ सात, एक सौ छह। बट अभी क्या हो गया ना, लोगों को वो चीज नहीं चाहिए, लोगों को चाहिए कि नहीं भाई लाइफ में तेजी आए, लाइफ में रफ्तार आए, ठीक है ना, तूफान तूफान तूफानी चीज करना है वो लोग को। तो वो लोग क्या करते हैं, डेरिवेटिव्स में ट्रेड करते हैं, ठीक है। अब अगर उसके बाद थोड़ा अंदर जाओ सब लोग, अब अगर उसके बाद अगर हम लोग देखेंगे, हम लोग को इंटरेस्ट रेट को मॉडल करना है। इंटरेस्ट रेट को मॉडल का मतलब क्या होता है, अब जैसे मान लो इंटरेस्ट रेट अगर तुम्हारा चल रहा है सात परसेंट का या फिर आठ परसेंट का, अभी कुछ नहीं, अभी कोई चैप्टर नहीं चल रहा, तुम सुनते जाओ, ठीक है। तो <clears throat> अभी जैसे मान लो इंटरेस्ट रेट जो होता है ना वो कहाँ से आ रहा है, तो इंटरेस्ट रेट पे भी बहुत सारा मॉडल्स बना है। वैसे से एक मॉडल है, ठीक है ना, सीआईआर मॉडल है, हल वाइट मॉडल है। तो इंटरेस्ट रेट को हम लोग ट्राई करेंगे। जैसे मॉडल क्या होता है, Financial मॉडल्स क्या होते हैं कि बेसिकली वो मॉडल एक हद तक प्रेडिक्ट करता है कि भाई इंटरेस्ट रेट अगर इतना है तो क्यों है, ठीक है ना। और हर मॉडल का अपना अपना कैरेक्टरिस्टिक होता है। जैसे इंडिया में इंटरेस्ट रेट नेगेटिव नहीं है, ठीक है, तो हम लोग एक ऐसा मॉडल भी पढ़ेंगे जिसमें इंटरेस्ट रेट नेगेटिव नहीं हो सकता है, वो उस मॉडल का डिजाइनिंग वैसा किया है। आज जैसे शेयर प्राइसेस नेगेटिव नहीं हो सकता है, राइट। तो अगर मान लो मैं बोलता हूँ नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन तो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी में कुछ भी लेगा, but log normal distribution negative values नहीं ले सकता है, समझा? लॉग नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन नेगेटिव, तो शेयर प्राइसेस को मॉडल किससे करे, नॉर्मल से ना लॉग नॉर्मल से। तो बेसिकली ये सब जो चीजें हैं, अब जैसे मान लो सिंप्लीफाइड मॉडल, सिंप्लीफाइड मॉडल आज जैसे मान लो डेरिवेटिव का, ठीक है ना, तो उसमें बेसिकली हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग कुछ ऐसा समझेंगे कि अगर शेयर प्राइस ऊपर जाता है, आज जैसे मान लो सौ है, अगर ऊपर गया तो 120, नीचे गया तो 80, ठीक है, ये सिंप्लीफाइड है। बट क्या एक्चुअल में ऐसा होता है? नहीं, हर सेकंड वो तो चेंज होता है। अब ये 100 से 120 जब जाएगा ना, उसी के बीच में इतना बार ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेगा, सौ से अस्सी अगर जाएगा तो उसी के बीच में कितना बार ऐसे ऐसे करेगा, राइट। तो इसका रियल लाइफ एक नोबेल प्राइज विनिंग मॉडल है जिसका नाम है ब्लैक स्कोल्स मॉडल, तो हम लोग को वो भी पढ़ना है, हम लोग को उसका प्रूफ भी देखना है, हम लोग को प्रूफ भी देखना है कि वो कहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो बेसिकली तुम पहले थीम समझो कि हम लोग को क्या करना है। आज के दिन पे मान लो अगर तुम अपने घर पे जाते हो, we all have heard of the word mutual fund, हम लोग सबको पता है कि भाई म्यूचुअल फंड क्या होता है, राइट। तो अगर हम लोग म्यूचुअल फंड का बात करते हैं तो म्यूचुअल फंड में लोग क्यों इन्वेस्टमेंट करते हैं? Due to the point of diversification. Diversification, लोगों को डाइवर्सिफिकेशन बहुत अच्छा मिलता है mutual mutual fund. Mutual fund का मतलब क्या होता है कि भाई अगर तुम्हारे पास हजार रुपया भी है तो भी तुम इंडिया का टॉप पचास कंपनी का मालिक बन सकते हैं। और सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान जो होता है, सिप जिसको बोलते हैं, राइट, तो उसमें बेसिकली क्या होता है, तुमको बहुत ज्यादा मतलब एफर्ट नहीं लगाना पड़ता। तुमने एक डेट फिक्स कर लिया, तुमने एक अमाउंट फिक्स कर लिया, तुमको बस खाली अपना बैंक को वेल फंडेड रखना है, वो ऑटोमेटिक एसआईपी के फॉर्म में तुम्हारे उससे कटते जाएगा, ठीक है ना। तो बेसिकली पॉइंट इज कि आज के दिन पे लोग इंडिविजुअल स्टॉक से ज्यादा पोर्टफोलियो में बिलीव करते हैं। पोर्टफोलियो, जब मैं पोर्टफोलियो में एंटर करता हूं तो मेरा रिस्क कटता है, जब मैं पोर्टफोलियो में एंटर करता हूं तो मेरा रिस्क कटता है। रिस्क कटने का मतलब क्या है, आज जैसे मान लो मेरा पर्सनल पोर्टफोलियो बीस लाख का है, ठीक है, तो अगर मैं मान लो एक स्टॉक में पैसा लगाता हूं एसबीआई, एसबीआई अप तो मेरा पोर्टफोलियो अप, एसबीआई डाउन तो मेरा portfolio down, right. But this is not the ideal case. मेरे को इसको डाइवर्सिफाई करना चाहिए। मैं दो लाख का बहुत ज्यादा भी नहीं कि भाई हर हर शेयर भर लिया, एक एक दो दो, एक एक दो दो, एक एक दो दो, वैसे भी नहीं होता है। तुमको ट्रैकिंग में प्रॉब्लम होगा। तुम बेसिकली फंडामेंटल एनालिसिस करके तुम कंपनी के शेयर पे पैसा लगाते हो, ठीक है ना। फंडामेंटल एनालिसिस का मतलब क्या होता है, देखो स्टडी बहुत सारा टाइप का होता है। एक होता है तुम्हारा टेक्निकल एनालिसिस। तो टेक्निकल एनालिसिस तुम्हारा क्या बोलता है, टेक्निकल एनालिसिस तुम्हारा बोलता है कि भाई अगर मैं पास्ट हिस्ट्री को स्टडी करता हूं, past history, so basically past history का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो शेयर प्राइस का ग्राफ, ठीक है ना, कितना वॉल्यूम है, ठीक है ना, उसके बाद में आ, कोई ब्लॉक डील वगैरह, खाली पास्ट में देख रहा हूं, पास्ट में कितना प्रॉफिट कमाया, पास्ट बेसिकली मैं चार्ट्स को स्टडी कर रहा हूं, मैं देख रहा हूं थ्रू कैंडल स्टिक्स, ओके, बहुत सारे ऐसे मेजर्स होते हैं जिनसे पता चलता है कि भाई अभी इसमें ब्रेकआउट आएगा कि नहीं आएगा, ठीक है ना। सो बेसिकली मैं पास्ट ट्रेंड्स को एनालाइज करके अगर शेयर प्राइस को फ्यूचर में कितना होगा शेयर प्राइस, अगर मैं ये प्रेडिक्ट करता हूं तो that is basically technical analysis. मैं टेक्निकल से फिर मैं चार्ट्स, मैं I am chartist analysis, मैं पास्ट हिस्ट्री के बेसिस में फ्यूचर को प्रेडिक्ट करने का ट्राई कर रहा हूं। ये हो गया तुम्हारा टेक्निकल एनालिसिस, ठीक है। दूसरा होता है फंडामेंटल एनालिसिस। मैं कंपनी के पूरे एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ रहा हूं, मैं समझता हूं कि भाई कंपनी कौन से सेक्टर में, कंपनी क्या बिजनेस करता है। आज के दिन पे जैसे मान लो जिसको भी ऐसा लगता है कि टाटा ग्रुप है, ठीक है, अगर कल को मान लो रतन टाटा जी नहीं रहते तो क्या टाटा ग्रुप डूब जाएगा? हाँ, फर्क भी नहीं पड़ेगा, ठीक है। तुमको पता भी नहीं कि टाटा, अडानी, अंबानी कितना बड़ा है। टाटा का प्रेजेंस हर कंट्री में है, हर कंट्री में उसका प्रेजेंस है। इंडिया तो छोड़ो, समझा, हर कंट्री में उसका प्रेजेंस है। तो द पॉइंट इज कि these are professionally managed companies. मैं देखता हूं कि भाई कौन से ऐसे कंपनीज है जिन्होंने बहुत ही स्ट्रॉन्ग कॉर्पोरेट गवर्नेंस दिया है। स्ट्रॉन्ग कॉर्पोरेट गवर्नेंस चोर चमार टाइप का कंपनी नहीं है, एकदम क्लियर हिसाब है। ये रेवेन्यू आया, ये मैंने टैक्स वगैरह पे किया प्रॉपर, ठीक है ना। और बेसिकली वो काम क्या करते हैं, क्या गोला क्या गोला बारूद बनाते हैं, दारू बनाते हैं, सिगरेट बनाते हैं, क्या बनाते हैं। आज आईटीसी का जो भाव है वो हजार रुपए जा सकता है, बट वो क्यों नहीं जा रहे? क्योंकि सिगरेट बनाती है। आज के दिन पे ESG is very important. ESG का मतलब एनवायरमेंट, सोशल एंड गवर्नेंस। आप अपने फैक्ट्री से पोल्यूटेंट्स बहुत ज्यादा पूरा एयर में कर रहे हो, आपके फैक्ट्री से जो गंदा केमिकल होता है वो निकल के नदी पे बह रहा है, तो वैसा कंपनी को आज के दिन पे लोग उतना पसंद नहीं करते। टेस्ला इतना हाईली वैल्यूड है, क्यों हाईली वैल्यूड है? क्योंकि वो ईवी पे चल रहा है। पेट्रोल डीजल कार्स अगर आप लोग देखोगे तो अभी चल रहा है, बट पांच साल बाद क्या होगा, फ्यूचर तो नहीं है ना। आज आपके पास ऑप्शन है, आप पेट्रोल डीजल ईवी कुछ भी खरीद सकते हो, तो आप सोचते हो यार नहीं यार पेट्रोल डीजल वाला सस्ता मैं वो लूंगा, लेकिन पांच साल बाद तो ऑप्शन ही नहीं रहेगा। आज के दिन पे गवर्नमेंट डिफरेंशिएट करता है इंडिया में, वो जो ग्रीन प्लेट रहता है basically now you are environment friendly. देखा है ना गाड़ी में ग्रीन प्लेट रहता है। सो, अगर मान लो मैं कंपनी का पूरा फंडामेंटल एनालिसिस कर रहा हूं, ठीक है ना, मैं कंपनी के एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ रहा हूं, I am I am basically understanding all the key ratios, ठीक है ना। So that is basically fundamental analysis जो मैं करता हूं। तो बेसिकली आप उसमें देखोगे कंपनी कौन से सेक्टर, आज जैसे मान लो फॉर एग्जांपल Actuaries कोर्स का बात करते हैं, ठीक है, मैं Actuaries कोर्स पढ़ाता हूं, तो मेरा बिजनेस का फंडामेंटल्स अगर आप लोग देखोगे तो Actuaries कोर्स का दरकार सबको नहीं है, लेकिन सुबह उठते ही टूथपेस्ट का दरकार सबको पड़ता है, दांत तो माजेगा ही ना, तो कोलगेट, ठीक है, नारियल तेल तो लगाएगा ही ना, क्या है, पैराशूट। तो बेसिकली आप देखो कि चाहे रिसेशन आए चाहे कुछ भी हो, ये प्रोडक्ट का डिमांड रिसेशन प्रूफ होना चाहिए, ठीक है ना, डेली नेसेसिटी होना चाहिए, ठीक है ना। ये सब कुछ कुछ चीज बने मास तक आप स्प्रेड करोगे आपका प्रोडक्ट, ठीक है। आज जैसे फॉर एग्जांपल पोटैटो चिप्स है, ठीक है, तो आप देखोगे फ्राइड है, ठीक है ना, तो उसका ऑल्टरनेटिव्स निकल रहा है, बट जो लोग के मन में टेस्ट बैठ गया है, ठीक है ना, तो कोको कोला है, पता है शरीर के लिए बहुत खराब है, पूरा शुगर है, बट स्टिल आप समझो कि कोको कोला के अलावा और कुछ है ही नहीं, कोई कॉम्पिटिटर ही नहीं है उसका, जो भी उसके सामने खड़ा होता है वो उसको अपने अंदर ले लेता है।
ठीक है। सो बेसिकली आपको देखना पड़ेगा बिजनेस मार्केट लीडर है कि नहीं है, उसका क्या फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स है, ठीक है, उसका प्रमोटर होल्डिंग कैसा है, प्रमोटर में चोर चमार टाइप का कंपनी तो नहीं है ना, माने अच्छा आदमी लोग होना चाहिए प्रमोटर होल्डर। प्रमोटर होल्डिंग मतलब जो ओनर है, ठीक है। कंपनी में बेसिकली कंपनी का लिक्विड मार्केट कैप कितना है, लिक्विड मार्केट कैप का मतलब होता है फ्री फ्लोट मार्केट कैप। जैसे फॉर एग्जांपल एक मैं बताता हूं आपको, अगर मान लो अगर तुमको लिस्टिंग कराना है, अगर तुमको लिस्टिंग कराना है फॉर एग्जांपल, एक मैं आपको हाइपोथेटिकल बोलता हूं कि तुम्हारा 25% जो है शेयर होल्डिंग वो पब्लिक के हाथ में होना चाहिए, वो फ्री फ्लोट होना चाहिए, उसको कोई भी खरीद सकता है, तब जाके तुम्हारे कंपनी का लिक्विडिटी एस्टेब्लिश होगा और तुम बेसिकली आ, क्या बोलते हैं उसको, तब तुम लिस्टिंग करा सकते हो। एक एग्जांपल मैं दे रहा हूं, ठीक है ना। तो अब जैसे मान लो मेरे को ये देखना पड़ेगा कि प्रमोटर होल्डिंग कैसा है, क्या प्रमोटर होल्डिंग बहुत ज्यादा वीक है ना प्रमोटर होल्डिंग बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, कंपनी कितना डिविडेंड देती है, कंपनी बायबैक राइट्स ये सब सब देती है कि नहीं देती है, ठीक है ना। तो बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं, कंपनी अपने एम्प्लॉइज को कैसे ट्रीट करती है, कंपनी अपने स्टेक होल्डर्स के बारे में सोचती है कि नहीं सोचती है, कंपनी का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के एम्पैनलमेंट में कौन कौन है। आज के दिन में जो म्यूचुअल फंड हाउसेस होते हैं, ठीक है ना, तो जैसे मान लो आ, एक बहुत बड़ा आदमी है, तो अगर मान लो वो कोई कंपनी में जाता है, ठीक है ना, तो लोग बोलते हैं नहीं यार अब आज के दिन पे ये कंपनी को ये चला रहा है, तो कंपनी चला कौन रहा है, ठीक है ना। People are not betting on Reliance, people are betting on Mukesh Ambani. Just try to understand this fact, ठीक है ना। तो आज तुम लोग ये चीज समझो कि कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस में हर चीज का वेटेज रहता है, तो वो सारा अगर तुम लोग करता है तो उसको हम लोग बोलते हैं फंडामेंटल। कंपनी पास्ट में प्रॉफिट दिया है कि नहीं दिया है, ठीक है, कंपनी का डिविडेंड, आज जैसे बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो बहुत अच्छा डिविडेंड देती है, तो उनका नाम बन गया डिविडेंड पेइंग कंपनीज। एक होता है ग्रोथ कंपनी, ग्रोथ कंपनी क्या होता है, उसके पास बहुत सारा अभी एक्सपेंडिंग अपॉर्चुनिटीज है, तो वो डिविडेंड नहीं बांटता, वो पैसा अपने पास रख लेता है और बेसिकली उसी को अपने बिजनेस में लगा के हायर कैपिटल एप्रिसिएशन के फॉर्म में तुमको देता है, ग्रोथ स्टॉक्स, ठीक है ना। तो अगर मान लो मैं फंडामेंटल एनालिसिस करता हूं तो उसको बोलते हैं फंडामेंटल। और एक तो हो गया पेचीदगी वाला काम जो बेसिकली भाव वाला होता है कि बेसिकली इनसाइडर जिसको बोलते हैं, ठीक है, खबर वाला जो शेयर होता है कि ये बढ़ने वाला ये ले लो, ये गिरने वाला ये ले लो, तो जो खबर वाला होता है उसको इनसाइडर ट्रेडिंग बोलते हैं, जो बैंड है, ठीक है ना। आज के भी तुम कोई भी कंपनी में अगर एम्प्लॉयमेंट लेने जाएगा तो पहले तुमसे सारा डिस्क्लोजर साइन कराएगा, ठीक है ना, कि भाई ऐसा ऐसा है, हम लोग का रिलेटेड पार्टी से कोई आपका कनेक्शन नहीं होना चाहिए, वैसा बहुत सारा डिस्क्वालिफिकेशन है, तो तुम सारा अबाइड करेगा तभी तुमको कंपनी लेगा, तुम और किसी कंपनी में डायरेक्टर वगैरह नहीं हो सकता है, ठीक है ना, हम लोग का रिलेटेड पार्टी से कोई कनेक्शन नहीं होना चाहिए, तुम्हारा कितना सारा रिलेटिव इस कंपनी में, हर चीज का डिस्क्लोजर, हर चीज का, कोई शेयर अकाउंट है तो उसको बंद करो, तुम जिस कंपनी में काम करेगा तुम्हारा जैसे क्लाइंट विजिट होगा तो उसका शेयर में तुम डीलिंग नहीं कर सकता है, आर्म्स लेंथ में मतलब जैसे आ, मम्मी पापा भाई बहन ये लोग भी नहीं, ऐसा ऐसा ये सब भी नियम होता है, ठीक है, तो बहुत स्ट्रिंजेंट नॉर्म्स है, तो इनसाइडर ट्रेडिंग को बेसिकली रोकने के लिए। तो उसके बाद में हम लोग इसमें पढ़ेंगे आ, जैसे बिहेवियरल फाइनेंस। अब जैसे मैं आपको बताता हूँ, आ, मेरा ये जो सेंटर है, ठीक है, इसका वैल्यूएशन है ढाई करोड़, ठीक है, मैंने अपना पूरा जीवन का कमाई इसमें लगा दिया, ठीक है। आज के दिन पे कोई मेरा बैंक अकाउंट खोल के देखे तो दस हजार भी नहीं मिलेगा, because I am part payment हम लोन का बहुत फास्ट करता है, ठीक है, क्योंकि अभी ब्याज का रेट पहले चल रहा था साठ परसेंट में तो ठीक था, मेरा शेयर मार्केट में पैसा लगाया हुआ था, बट अभी ब्याज का रेट साढ़े नौ परसेंट हो गया है, तो मेरे को नहीं लगता कि भाई मेरे अंदर इतना ऐसा स्किल है, ना मेरे पास में टाइम है, ना मेरे पास में स्किल है, ना मेरे पास में टाइम है कि हम शेयर मार्केट से कंसिस्टेंटली साढ़े नौ से ज्यादा का रिटर्न बना सकता है। समझा हम क्या बोले? ना मेरे पास स्किल है, ना मेरे पास टाइम है कि भाई हम शेयर मार्केट से साढ़े नौ से ज्यादा का रिटर्न बना सकता है, तो हम क्या कर रहे हैं, जो भी पेमेंट आता है फीस का, हम एक सर्टेन परसेंटेज अपना एक्सपेंसेस के लिए, सैलरी पेमेंट के लिए, इलेक्ट्रिसिटी, ईएमआई वगैरह के लिए रख के हम बाकी अपना पार्ट पेमेंट करते हैं। This is my this is my strategy. अभी तक सबको कंफर्टेबल है ना, सब लोग समझ पा रहे हैं? सब लोग अपना कैमरा ऑन करिए पहले तो, येस और नो लिखिए पहले कैमरा चैट बॉक्स में, सब लोग अपना कैमरा ऑन करके बैठिए, एकदम एक्टिवली रिस्पॉन्स करना है, ठीक है, सुनते जाना है। तुम लोग को ऐसा लग रहा है कि क्या बकवास कर रहे हैं, लेकिन चैप्टर में घुस भी गए हैं, ठीक है। तो अब सुनो, तो मेरे को लगता है ना मेरे पास स्किल है, ना मेरे पास टाइम है, ठीक है ना, तो मैं क्या करता हूं, मैं पार्ट पेमेंट करता हूं, ठीक है। तो द पॉइंट इज, आप अगर देखोगे, एक मैं बायस डिस्कस कर रहा हूं, मेरा म्यूचुअल फंड है बीस लाख का, ठीक है, मेरा लोन आउटस्टैंडिंग है साठ लाख का, ठीक है। तो एक तरीके से देखा जाए तो मेरा नेट नेट लोन कितने का है, चालीस का है, लेकिन मेरे को खोची है, मेरे को खोची क्या है, हम इससे पैसा निकाल के इसमें देना चाहते हैं, ये मेरा मन। तो ये मेंटल अकाउंटिंग होता है। आज एक तरीके से देखा जाए तो मेरा नेट नेट लोन चालीस का है, बट मेरा मन वैसे मान नहीं रहा है ना। मेरा मन क्या बोलता है, मेरा मन बोलता है इसको मत देखिए, लेकिन इसको देखिए। ये होता है। आज तुम लॉटरी खेला कभी? खेल लो एक दो बार, तो प्रोबेबिलिटी अच्छा समझ में आएगा। अरे मजाक नहीं कर रहे हैं, बोलो सर बोले हैं कि लॉटरी खेलिए तो प्रोबेबिलिटी अच्छा समझ में आएगा। आज जैसे मान लो तुम लॉटरी का दुकान में जाना, तुम बोलता है वहां पर क्या होता है, एक का दस होता है, ठीक है, हम बता रहे हैं एक का दस होता है। तो एक्चुअल में देखा जाए तो तुम मान ले दो सौ रुपया लगाया, ठीक है, तुम बोला लाल इक्का आएगा या फिर लाल बादशाह आएगा, ठीक है, अगर आ गया तो तेरे को दस गुना मिलेगा दो हजार, लेकिन अगर गया तो दो सौ गया, समझा? अब इसमें खेला क्या है समझ, खेला क्या है इसमें, तुम क्या सोचता है, आने को तो पूरा आसमान है मेरे पास में, जाने को तो खाली दो सौ है, तो गया तो गया, डेली दो दो सौ फाड़ेगा टिकट, बट क्या हर दिन जीतेगा? नहीं, कोई एक दिन जीत गया तो तुम बाप। लेकिन तुम समझो ओवरऑल क्या तुम इसमें कंसिस्टेंट प्रॉफिट बना सकता है? The answer is no, the answer is no.
ठीक है, क्योंकि ये जो बेच रहा है वो बेवकूफ थोड़ी है, जो बेचता है वो हमेशा कमाता है, चाहे वो कोचिंग हो, चाहे वो मेडिकल हो, चाहे वो दारू का दुकान हो, चाहे वो कुछ भी हो, सेलर इज द विनर, ठीक है ना। तो ऑप्शन हम लोग जब पढ़ेंगे, तुम लोग को मैंने रिकॉर्डेड में देखने बोला है twelve to fourteen, seller is the winner, ठीक है ना। लॉटरी में जो खेल रहा है वो कभी नहीं जीतता है। और मान लो तुम्हारे बिल्डिंग में एक अंकल है, उनका तीस साल का एक्सपीरियंस है लॉटरी में, तो वो उनका स्किल है। लक पिक्चर देखना उसमें दिखाता है, ठीक है, लक पिक्चर देखना उसका है, क्या नाम है उस हीरो का, संजय दत्त रहता है उसमें, और इमरान खान है क्या, इमरान खान ही तो है ना लक, लक पिक्चर कौन कौन देखा है पर हाथ उठाओ, वही संजय दत्त का है, कोई नहीं देखा यहाँ पर लक पिक्चर, वाह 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 वाह, तुम लोग कोई देखा ही नहीं है, नया जमाना का है तुम लोग। तो, तो जैसे बेसिकली बोलने का मतलब क्या है कि मेंटल अकाउंटिंग एक टाइप का बायस है। अब जैसे मान लो फॉर एग्जांपल सबका मन में रहता है कि भाई हम लोग अगर एक कोचिंग सेंटर ज्वाइन कर लिए तो हम लोग उसको नहीं छोड़े। इसका रीजन क्या, अगर नया में गया और वहां पेचीदगी हुआ तो ठीक है, तो तुमको बहुत दुख होगा यार, क्यों कोचिंग की बेमतलब का, ठीक है ना। इसको बोलते हैं स्टेटस क्वो बायस। क्या मतलब, हमको जैसा मेरा चीज है हमको वैसे ही पसंद है, खराब है अच्छा है लेकिन हमको वैसा ही पसंद है। एक होता है रिग्रेट। अब मान ले तू चेंज किया तो को अच्छा लग गया, और अगर अच्छा नहीं लगा तो तुम फिर रिग्रेट करेगा। तो बेसिकली बहुत सारे टाइप का बायस होता है और इन्वेस्टर हमेशा रैशनल डिसीजन नहीं लेता है लाइफ में। तो ये भी हम लोग पढ़ेंगे, इसको बोलते हैं बिहेवियरल फाइनेंस, ठीक है। हम लोग देखेंगे कि कोई भी वेल्थ लेवल में मेरे को जो यूटिलिटी आएगा उसको कैसे हम लोग स्टडी कर सकते हैं। हम लोग बेसिकली एक इकोनॉमिक्स में यूटिलिटी पढ़े, पानी का ग्लास, पानी का ग्लास, पानी का ग्लास, ठीक है ना। यहाँ पर वो नहीं, यहाँ पर बोले वेल्थ लेवल से कितना यूटिलिटी आ रहा है मेरे को, ठीक है। उसके बाद में रिस्क का, जैसे मैं लॉटरी वाला एग्जांपल मैं फिर भूल गया, मैं डिविएट हो गया, ठीक है, तो डिविएट हो गया। अब जैसे मान लो रिस्क, रिस्क का अगर हम लोग बात करेंगे, रिस्क का अगर हम लोग बात करेंगे तो जैसे मान लो तुम खेला लॉटरी, ठीक है। अब जैसे मान लो लॉटरी में ऐसा सिस्टम सोच कि एक का डबल होता, फॉर एग्जांपल एक का डबल माने दो सौ का चार सौ, ठीक है। तो तुम लगाया हजार, तुम लगाया हजार, ठीक है। अगर गया, अगर गया तो हजार गया, ठीक है, समझा। बेसिकली अगर तुम हजार लगाया तो या तो जीरो हो जाएगा या फिर दो हजार हो जाएगा, ठीक है, और दोनों का होने का चांस है इक्वल। तो तुम ऐसा गैम्बल में कभी एंटर नहीं करेगा अगर तुम रिस्क एवर्स है तो। क्यों बोलते हो? हम लोग क्या बोलेंगे, जैसे मान ले कभी भी हम लोग कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटी करते हैं फिर कुछ भी करते हैं, हम बोलेंगे ऊपर का छोड़ो नीचे बताओ, जैसे हम एक दो जन का पोर्टफोलियो मैनेज करते हैं, तो जब भी हम लोग का इन्वेस्टर मीट होता है ना, साल में एक ही बार बुलाते हैं वो अंकल, ठीक है, तो वो सीधा यही पूछते हैं कि तुम जो ट्रेड ले रहा है, तुम जो ट्रेड ले रहा है उसमें उसके लिए तुम इतना बता दो कि नीचे गिरने का डाउन साइड क्या है मेरे को ये बताओ बस। तो ऐसे करके बहुत सारे मेजर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट रिस्क होते हैं जो हम लोग अगर निकालेंगे तो बेसिकली उनका डिस्क्लोजर इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब जैसे मीन वेरिएंस तो हम लोग सबको पता है, नीचे का वेरिएंस बताओ, नीचे का डाउन साइड वेरिएंस बताइए, समझा। अब जैसे मान लिया अपना घर में कभी भी बात होगा, तुम देखना ये ये तुम लोग सब ऑब्जर्व करना चाहे वो कोई भी कहीं से भी बिलोंग करता हो, कितना ही पैसा क्यों ना हो, हमेशा बात इसी चीज का उठता है। जैसे कोई आता है बोलता है गया तो पांच लाख आया तो पांच लाख, ऐसा हम लोग को नहीं करना है, जुआ थोड़ी खेलना है हम लोग को, ठीक है। हम लोग को चाहिए जाए तो पचास हजार एक लाख, आए तो पांच लाख दस लाख, ऐसा बताओ, समझा। अगर ऐसा बोलेगा गया तो पांच लाख आया तो पांच लाख, बोले नहीं नहीं ये काम हम लोग को नहीं करना है। नुकसान कितना का होगा पहले ये बताओ। तुम बोलेगा सर ऊपर में तो लाख दो लाख पांच लाख दस लाख करोड़ कितना, नहीं बोलो वो सब उसका मतलब नहीं है। पैसा का प्रोटेक्शन है कि नहीं पहले ये बताओ। आज वर्ल्ड का पूरा का पैसा का एक मेजर परसेंटेज गोल्ड में लगाया हुआ है, बॉन्ड में लगाया हुआ है, तो वो लोग बेवकूफ है, वो लोग को पता नहीं है कि शेयर मार्केट में लगाने से ज्यादा रिटर्न आएगा, वो लोग को समझता ही नहीं है। वो लोग को चैन का नींद चाहिए भाई, वो लोग अपना पैसा को डेली बढ़ते हुए देखना चाहता है। आज एक करोड़ अगर मान ले बारह परसेंट का ब्याज है, ठीक है, तो माने महीना का एक परसेंट हो गया मोटा मोटी, ठीक है। आज एक करोड़, एक महीना बाद एक करोड़ एक लाख, एक करोड़ दो लाख, वो लोग ऐसे पैसा को ग्रो करते हुए देखना चाहता है। वो लोग नहीं, वो लोग दिल का मरीज है, वो लोग को नहीं चाहिए एक करोड़ का अस्सी लाख, एक लाख दस, ना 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 ना, ठीक है। बहुत लोग तो बैंक में पैसा नहीं रखता भाई, तुम क्या बोलेगा, बैंक में पैसा नहीं रखता क्यों? क्योंकि रिस्क है, बैंक डूब गया तो। हाँ हाँ, बेसिकली एफडी वही तो बता रहा हूं मतलब, ठीक है। तो आप जैसे समझना, एक ओवरव्यू मैंने दिया कि भाई हम लोग CM2 में क्या क्या पढ़ने वाले, और भी जैसे सी टी सिक्स से भी बहुत सारा टॉपिक्स आया हुआ है, ठीक है ना। सो अब एक चीज समझना, uh, जैसे मैंने आप लोगों को बताया तीन टाइप का ट्रेडिंग होता है, ठीक है, टेक्निकल एनालिसिस, फंडामेंटल एनालिसिस और तुम्हारा इनसाइडर ट्रेडिंग, ठीक है। अब जैसे समझना, एक चीज और समझना, Active पैसिव क्या होता है। जैसे मान लो मेरे पास बहुत टाइम है, अभी जैसे आज तुम लोगों का क्लास ले लिए, ठीक है, दो बजे तक क्लास चलेगा, फिर तुम फ्री है, ठीक है ना, फिर तुम फ्री है। हम बोले कि हम स्टॉक्स को एक्टिवली ढूंढेंगे, हम स्टॉक्स को एक्टिवली ढूंढेंगे, एक्टिवली ढूंढ के उनमें पैसा लगाएंगे, हम अपना टाइम, हम अपना स्किल, हम अपना सब कुछ खर्चा करेंगे, ठीक है ना, और हम स्टॉक्स को एक्टिवली ढूंढ के पैसा लगाएंगे। This is active management of portfolio, समझ गया ना। जैसे फंड मैनेजर लोग करता है, फंड मैनेजर लोग क्या करता है, वो लोग ढूंढेगा पूरा मार्केट में, पहले क्या खोजेगा, under valued stocks, under valued stocks को खोज के उसको पोर्टफोलियो में लगाएगा और वो लोग पूरा पोर्टफोलियो मैनेज करके एक्सेस रिटर्न कमाएगा, अल्फा जिसको बोलते हैं, अल्फा।
ठीक है ना। आज के दिन पे तुम कोई भी सेमिनार वगैरह अटेंड करेगा इन्वेस्टर मीट में, तो लोग सिर्फ एक ही वर्ड का यूज करते हैं, अल्फा कहाँ है, ठीक है ना, अल्फा कहाँ है। तो अल्फा वर्ड समझना पड़ेगा। अल्फा मतलब एक्सेस रिटर्न, मार्केट रिटर्न से ज्यादा रिटर्न। भाई तुम अपना पैसा अगर मान ले खाली निफ्टी में लगा के छोड़ भी दिया ना, तो भी बारह परसेंट, बारह टका का रिटर्न है साल का, ठीक है। बट वो लोग को चुल मचता है, चुल मतलब कि हम लोग को अल्फा जनरेट करके देना है। बेसिकली अमीर लोग का पैसा को कैसे डुबाएं, बोलने का मतलब ये है, ठीक है ना। ए, अब देखो तुम एक्सेस रिटर्न जनरेट करने के लिए क्या लेगा, एक्सेस रिस्क लेगा। तुम एक्सेस रिटर्न जनरेट करने के लिए क्या लेगा, एक्सेस रिस्क। और वो रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी किसमें, हम लोग में नहीं है, मिडिल क्लास में नहीं है, ठीक है ना। आज जितना भी सारा पीएमएस होता है, प्राइवेट इक्विटी वगैरह होता है, उसमें एक बार रहता है कि एक करोड़ के नीचे का वो लोग इन्वेस्टमेंट लेता नहीं है, एक करोड़ के नीचे का इन्वेस्टमेंट लेता नहीं है वो लोग, ठीक है ना। तो अगर तुम मान ले एक्टिवली स्टॉक्स ढूंढ रहे और तुम उसमें पैसा लगा रहे, so this is basically alpha, ठीक है ना। इसको बोलते हैं active management style of portfolio. एक हो गया कि भाई जैसे मेरा आदमी, हम फुल टाइम कोचिंग में है, मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं है, जो भी पैसा आता है हम लगा दिए निफ्टी फिफ्टी में, हम दिमाग ही नहीं लगाते हैं, कोई भी भाव चल रहा हो, कुछ भी चल रहा हो, मार्केट ऊपर हो नीचे हो, मेरे को पता है लॉन्ग टर्म में तो जाना ऊपर ही है, चाहे मार्केट हो चाहे आदमी हो, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म में तो जाना ऊपर ही है। हम जितना भी पैसा आता है हम सब निफ्टी फिफ्टी और बैंक निफ्टी में लगा देते हैं। This is passive management. Passive management का मतलब क्या, हमको मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास एक्सपर्टीज नहीं है, ठीक है ना, तो हम क्या करेंगे, म्यूचुअल फंड में लगा देंगे या फिर इंडेक्स पे पैसा लगा देंगे। समझ गया। अब मेरे को डाइवर्सिफिकेशन चाहिए तो हम और क्या कर सकते हैं, हम यूएस का इंडेक्स में लगा सकते हैं, हम यूएस का इंडेक्स, हम एप्पल खरीदेंगे, हमको नहीं खरीदना सैमसंग, हम एप्पल खरीदेंगे, ठीक है। हम फैंग खरीदेंगे, फैंग का फुल फॉर्म पता है ना, Facebook, Amazon, Apple, Netflix, Google, हम फैंग खरीदेंगे, मेरा इच्छा, ठीक है। सो बेसिकली डाइवर्सिफिकेशन चाहिए, हम हर कंट्री में थोड़ा थोड़ा करके पैसा लगाएंगे, ठीक है। तो पॉइंट ये है कि दो टाइप का इन्वेस्टमेंट स्टाइल हो गया, ठीक है। और अब जैसे मार्केट में क्या होता है, शेयर मार्केट में क्या होता है, शेयर बाजार में ये होता है कि बहुत सारे ट्रेडर्स हैं, ठीक है ना, वो लोग क्या कर रहे हैं, एक्टिवली वो लोग स्टॉक्स ढूंढ रहे हैं, ठीक है। जो लोग को प्रॉफिट का मन में बहुत ज्यादा लालच है, माने वो लोग प्रॉफिट के बिना, माने प्रॉफिट के लिए वो लोग कुछ भी करेगा, वो लोग पूरा दिन बैठ के एक्टिवली, एक्टिवली स्टॉक्स ढूंढ रहे हैं, ठीक है। वो लोग पूरा दिन बैठ के एक्टिवली स्टॉक्स ढूंढ रहे हैं, ठीक है ना, ताकि वो लोग प्रॉफिट कमा पाए। तो बेसिकली शेयर मार्केट में क्या होता है, आप देखोगे जो एक्टिव ट्रेडर्स हैं उनको पूरा नॉलेज है मार्केट के बारे में, माने बेसिकली सबको सबके बारे में सब नॉलेज है, सबको सबके बारे में सब नॉलेज है। आज तुम मनी कंट्रोल खोलो, तुमको हर कंपनी का पूरा पब्लिकली अवेलेबल डेटा पूरा एकदम मिल सकता है। तुम एनएससी बीएसई का वेबसाइट में जाओ, छोटा से छोटा इन्फो सब कुछ तुमको वो वेबसाइट पे मिल जाएगा।
ठीक है ना। तो सब डिटेल तुमको वहां पर मिल जाएगा। तो all the investors and traders are having absolutely perfect knowledge, सबको पूरा नॉलेज है, ठीक है, सबको पूरा नॉलेज है, और वो लोग क्या कर रहे हैं, एक्टिवली स्टॉक्स ढूंढ रहे हैं, ठीक है ना। वो लोग एक्टिवली स्टॉक्स ढूंढ रहे हैं ताकि वो लोग क्या कमा पाए, over and above the normal profit वो लोग कमा पाए, ठीक है ना। इसको हम लोग बोलते हैं Efficient Market. एक Efficient Market में क्या होता है, सबसे पहले नॉलेज सबको सबके बारे में सब कुछ है, and there are large number of, large number of active investors, profit hungry investors who are actively looking for stocks, ठीक है ना। सो हेडिंग लगाना <clears throat> Efficient Market Hypothesis, ठीक है, Efficient Market Hypothesis. मैं बस खाली बुलेट्स लिखवाऊंगा, ठीक है, मैं बस खाली बुलेट्स लिखवाऊंगा ताकि तुम लोग को इजी रहेगा, ठीक है। तो पहला बुलेट लिखना Efficient Market, Efficient Market, ठीक है। अब जैसे मैंने बोला Efficient Market, अब हम लोग को ये चीज समझना पड़ेगा कि इसमें क्या होता है, ठीक है। ध्यान से सुनना, आधा घंटा सुनेगा ये चैप्टर पूरा अपना जेब में, ठीक है। पांच छह नंबर का क्वेश्चन इससे मिलेगा, मिनिमम दस ऐसे नंबर आता है, ठीक है। अब सुनो, तो मैंने बोला कि बहुत सारे Active इन्वेस्टर्स हैं, ठीक है। तो अब एक चीज समझना, मैंने बोला कि जो शेयर प्राइस है उस पे सारा का सारा जो पब्लिकली अवेलेबल इंफॉर्मेशन है उसका जो इंपैक्ट है वो शेयर प्राइस में ऑलरेडी है। बात समझना, मैं बोला कि जो शेयर प्राइस है that reflects all publicly available information, ठीक है ना। मतलब पास्ट में जितने भी सारे रैंडम न्यूज आए हैं उनका इंपैक्ट शेयर प्राइस में ऑलरेडी है, ठीक है ना। अच्छा, और एक चीज समझना, अगर फ्यूचर में, अगर आज से फ्यूचर में कोई भी न्यूज आता है जो कि रैंडम है, तो उसके वजह से शेयर प्राइस में अगर कोई भी इंपैक्ट आना होगा तो वो हौले हौले नहीं आएगा, वो इ-, अभी इसी वक्त आएगा, इंस्टेंट आएगा, ठीक है। दो टाइप का चीज होता है, एक होता है शेयर प्राइस में जो न्यूज है उसका इंपैक्ट हौले हौले आना, मतलब तोड़ तोड़ के एक हफ्ता दो हफ्ता महीना भर में आना, और एक होता है इंस्टेंटली अभी आना, ठीक है ना। तो फ्यूचर में अगर कोई भी रैंडम न्यूज आएगा तो उसका जो इंपैक्ट है शेयर प्राइस में वो इंस्टेंटली आएगा, हौले हौले नहीं आएगा, ठीक है। सो इसको हम लोग बोलते हैं Efficient Market. जैसे मान लो कंपनी के बारे में अनाउंसमेंट आया कि भैया मर्जर होने वाला है, या फिर कंपनी ने इस साल, अ, बीट किया है स्ट्रीट एस्टिमेट्स को, दलाल स्ट्रीट के एस्टिमेट को कंपनी ने बीट किया है, तो इसका मतलब क्या है, पॉजिटिव न्यूज है, तुरंत शेयर प्राइस में रिफ्लेक्ट करना चाहिए।
तुरंत शेयर प्राइस में रिफ्लेक्ट करना चाहिए, तो इसको बोलेंगे Efficient Market, ठीक है ना। अब बेसिकली मैंने आपको तीन टाइप का चीज बताया, मैंने आपको क्या-क्या बताया, मैंने आपको बताया technical analysis, fundamental analysis and insider trading, ठीक है ना। अब आगे सुनते चलो, ठीक है। सबसे पहले Efficient Market का एक बार मैं रीड करता हूं, ठीक है ना। सब लोग चैप्टर नंबर वन का मैट निकाल लीजिए, अगर नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Price of every security fully reflects all available information, ये मैंने आपको बताया, and hence it is equal to true investment value, ठीक है ना। अब जैसे यहां पर उन्होंने उतना दिया नहीं है, अच्छा जैसे देखो, अब जैसे नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, सब कुछ नहीं चाहिए, सब कुछ नहीं, आराम से सुनो, ठीक है। अब सुनो, Efficient Market मतलब समझा, स्मॉल नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स और large, large profit hungry investors who are actively looking for stocks, and अगर शेयर प्राइस में कोई भी इंपैक्ट आएगा तो वो इंस्टेंट आएगा, हौले हौले नहीं आएगा, ठीक है ना, random. And share price reflects all the publicly available information, ठीक है ना। ओके, अब मेरा बात सुनना। अब जैसे ये जो EMH है, इसमें ना Forms of Efficiency होते हैं, Forms of Efficiency अपने बोलते हैं। ऑनलाइन में सबको ठीक है, यस और नो? सब उबासी मत लो, पहले बोल रहे हैं, ठीक है ना। यस और नो लिखो पहले फटाफट से, ठीक है। अब देखो Forms of Efficiency कैसा होता है, ध्यान देना। एक होता है वीक, एक होता है सेमी स्ट्रॉन्ग, कुछ लिखना मत, और एक होता है स्ट्रॉन्ग, ठीक है ना। आप सुनते चलो, सुनते चलो, सुनते चलो, सुनने का पैसा दिया है, ठीक है, पढ़ घर पे लेना जाके आज। तो वीक, सेमी स्ट्रॉन्ग और स्ट्रॉन्ग, ठीक है। ये मैं अनलिस्ट करके ना यूट्यूब पे लगा दूंगा, आते जाते रास्ता में, आते जाते कहीं पर भी उसको सुनते रहना, मैं समझा, याद हो जाएगा पूरा अंदर ही अंदर, पूरा थ्योरी चैप्टर है, याद हो जाएगा तुम लोग को पूरा, ठीक है ना। एंड ये बेस बनाएगा तुम लोग को, बहुत अच्छा बेस बनाएगा, ठीक है। हम लोग ये ट्राई देखो, CM2 का higher level paper is SP6, ठीक है ना, डेरिवेटिव्स का पेपर। अगर CM2 अच्छे से पढ़ा और अगर मेरे से पढ़ा तो इसका ये मतलब समझ लेना कि दो पेपर का पढ़ाई कर रहा है, ठीक है ना। जितना भी सारा हायर, हायर लेवल SP6 का सब हम इसमें पढ़ा देंगे तुम लोग को। मैंने अगर CM2 मेरे से पढ़ा तो ये बात याद रखना, दो पेपर का तैयारी करा रहे सर, एक का भी नहीं, CM2 और SP6, ठीक है ना। इतना डेप्थ में घुसेंगे ऑप्शन में, इतना डेप्थ में घुसेंगे फाइनेंस में कि दो पेपर तुम लोग का आराम से क्लियर होगा, ठीक है। चलो, तो वीक फॉर्म, ठीक है ना, आप ध्यान सुना, Forms of Efficiency क्या बोलते हैं। अब जैसे मान लो बहुत लोग स्टैंड अलोन बिल्डिंग या फिर बहुत लोग अच्छा अच्छा कॉम्प्लेक्स में रहते हैं, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स में जनरली पेरेंट्स का आदत ही है कि कंपेयर करेंगे सैलरी वगैरह, क्या कौन क्या कौन सा डिग्री वगैरह कर रहा है, यानी बेसिकली किस तरीके से डिमोटिवेट करते हैं, ठीक है। तो अब जैसे क्या होगा, मान लो तुम्हारे बिल्डिंग में ना एक भैया है, तो वो भैया क्या करते हैं, पूरा दिन छह स्क्रीन लगा के रखे हैं, ठीक है। फलाना का बेटा दो लाख रुपया महीने का कमाता है, पूरा दिन रूम के अंदर घुसा रहता है, नौ से तीन ट्रेडिंग करता है, ऐसा खबर सुनने में आया है, ठीक है ना। तो तुम्हारा सैलरी है महीने का पचास हजार, तुम कट रहा गधा की तरह सुबह दस से लेकर रात का दस बजे तक, लेकिन भैया क्या कर रहे हैं, छह घंटा खाली टेक्निकल एनालिसिस कुछ कर रहे हैं। टेक्निकल मतलब क्या है, वो चार्ट स्टडी कर रहे हैं, तुम्हारी मम्मी एक बार रूम में भूल से घुस गई थी, मम्मी देखी छह स्क्रीन लगा हुआ है, भैया ट्रेडिंग मार रहे फटाफट फटाफट फटाफट, ठीक है। और भैया का प्रॉफिट स्क्रीन में दिखा रहा था plus one lakh plus two lakh, ठीक है। तो वो भैया का स्किल है, समझा? या तो वो भैया का स्किल है कि भाई खाली भैया ही कर पा रहे और कोई नहीं कर पा रहा है। अरे नहीं समझा क्या? आज पढ़ाता तो बहुत लोग है, मेरे से इतना बच्चा क्यों पढ़ता है? ये मेरा स्किल है, ठीक है, ये मेरा स्किल है। तो मैथ तो सेम ही है, मैथ सेम है, सब कुछ सेम है, रिजल्ट अच्छा मेरा क्यों है? ये मेरा स्किल है। तो सब कमा पा रहे हैं? नहीं। तो अब इस चीज को समझना, वीक फॉर्म का मतलब अगर मार्केट, जैसे मैंने बताया Efficient Market क्या होता है, ठीक है, अब समझना वीक फॉर्म मार्केट क्या होता है। ये अगर हम लोग बोलेंगे market is weak form efficient, weak form efficient, इसका मतलब क्या है? अगर तुम खाली पास्ट हिस्ट्री को देख के, अगर तुम खाली पास्ट हिस्ट्री को देख के ट्रेड डाल रहे है तो तुम सुपर नॉर्मल प्रॉफिट नहीं कमा सकता है वीक फॉर्म एफिशिएंट में। तुम समझो, मैंने बोला टेक्निकल एनालिसिस, टेक्निकल एनालिसिस का मतलब क्या है? Past history. अगर तुम खाली टेक्निकल एनालिसिस कर रहे हैं और मार्केट वीक फॉर्म एफिशिएंट है तो तुम सुपर नॉर्मल प्रॉफिट नहीं कमा सकता है। तुम सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कमा पाएगा टेक्निकल एनालिसिस करके वीक फॉर्म Efficient Market में, अगर तुम्हारा अबव एवरेज स्किल है तो, ठीक है। आंसर ऐसे लिखेगा। और एक बात, अगर तुम एवरेज है, तुम्हारा स्किल नहीं है, तो भी तुम टेक्निकल एनालिसिस करके सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कमा सकता है इन Efficient Market में। माने एक ऐसा मार्केट जो कि वीक फॉर्म इनएफिशिएंट है, माने लोग खाली पास्ट, आज जैसे मान ले फॉर एग्जांपल एक ऐसा शेयर है जो हर मंगलवार गिर जाता है, नहीं समझा? एक ऐसा शेयर है जो हर मंगलवार गिर जाता है और हर बुधवार उठ जाता है, माने ट्यूसडे फॉल वेडनेसडे राइज, ये ट्रेंड चल रहा है एक साल से। तुम क्या गधा है? ऑब्वियस बात है, तुम क्या करेगा बताओ? हाँ, ऐसे कर सकता है। ट्यूसडे को जब आप ट्यूसडे को गिर रहे हैं ना, तो गिरने से पहले बेच दिया, फिर जब गिर गया तो खरीद लिया, और वेडनेसडे को सुबह दोबारा खरीद लिया। अगर मान ले गैप अप गैप डाउन हो रहा है, गैप अप गैप डाउन मतलब ओवरनाइट, तो जैसे मान ले क्या होगा, जब गिर जाएगा तो तुम बाय कर लेगा, अगला दिन बढ़ जाएगा तो तुम बेच देगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है, मार्केट इज इनएफिशिएंट। भाई ऑब्वियस सा बात है ना, आर्बिट्राज किल्स आर्बिट्राज। आर्बिट्राज का मतलब क्या होता है? Risk less profit, risk less profit मतलब मुफ्त का प्रॉफिट, ठीक है ना। अगर ऐसा मार्केट है कि जिसमें तुमको सिर्फ इतना ही करना है कि भाई तुमको बस खाली ट्रेंड्स को एनालाइज करना है, ट्रेंड्स को एनालाइज करना है, ठीक है। ट्रेंड्स एनालाइज मतलब तुम बस खाली देख रहे हैं कि हर गुरुवार, आई मीन हर मंगलवार गिर जा रहा है और हर बुधवार उठ जा रहा है, तो इसका मतलब मार्केट इनएफिशिएंट हुआ ना। तुम्हारा काम कितना आसान है, तुम ट्रेंड एनालाइज करके तुम सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कमा पा रहे हैं, तो मार्केट इनएफिशिएंट हुआ। इसमें तुम्हारा efficiency कैसे हुआ? मार्केट का इनएफिशिएंसी है ना कि लोग इसको भी नहीं ढूंढ पा रहे हैं। आर्बिट्राज में क्या होता है, जैसे मान लो रूम के बाहर दस में बिक रहा है और रूम के अंदर बारह में बिक रहा है, तो आर्बिट्राज वाला लोग क्या करेगा, बाहर से खरीद के अंदर में बेचेगा। तो बाहर में बाइंग प्रेशर बहुत ज्यादा आएगा, अंदर में सेलिंग प्रेशर बहुत ज्यादा आएगा, अल्टीमेटली वो पैरिटी में मीट करेगा। पैरिटी मतलब क्या होता है, ग्यारह रुपया, साढ़े ग्यारह, कुछ भी हो सकता है वो, ठीक है ना। तो आर्बिट्राज का ये काम है, वो तो बाहर से खरीद के अंदर में तब तक अब वो कर रहा है, उसको देख के सब लोग और करेंगे, तो अल्टीमेटली तो पैरिटी आना चाहिए ना। ऐसा होना नहीं चाहिए कि हर मंगलवार गिर जा रहा है और हर बुधवार उठ जा रहा है, ऐसा तो ट्रेंड होना नहीं चाहिए तो, ठीक है। तो अच्छा एक और एग्जांपल तुम लोग को लेते हैं, लॉटरी, ठीक है। एक पहले चलता था प्लेविन, ठीक है, उसमें एक सुंदर सी लड़की रात में दस बजे एक वो रहता था, ठीक है, उसमें छह नंबर निकलता था। जैसे मान ले एक से सौ नंबर है तो छह बॉल निकालती थी, उसमें बॉल में नंबर लिखा रहता था, ठीक है, और वही एक का दस वाला सिस्टम, ठीक है। तो तुम क्या किया, मान ले इसमें ऐसा रहता था कि तेरा छह नंबर तुम ले, दस रुपए का टिकट में तुम छह नंबर बोल सकता है, कोई एक फंसा तो तेरा पैसा वापस हो जाएगा, दो फंसा तो पचास रुपया, ऐसे करके था, छह का छह फंस गया तेरा तो प्राइस था बहुत बड़ा, एक करोड़ ऐसा समझ ले, ठीक है। तो एक बात बता, अगर ऐसा लॉटरी है, अगर ऐसा लॉटरी है कि एक से पचास तक रात में नंबर निकलेगा, हर रात को निकल रहा है, ठीक है, तो ये बता कि ये जो लॉटरी है, ये जो लॉटरी है, ये वीक फॉर्म एफिशिएंट है कि वीक फॉर्म इनएफिशिएंट है, पहले हमको ये बता दे। अगर ये बता दिया मतलब ये चैप्टर तुम लोग समझ गया है। वीक फॉर्म एफिशिएंट होगा कि वीक फॉर्म इनएफिशिएंट होगा? सब लोग ऑनलाइन वाले बच्चे चैट बॉक्स में रिप्लाई करेंगे, फटाफट से चैट बॉक्स में रिप्लाई करेंगे। क्वेश्चन समझ गया होगा, ठीक है ना। लॉटरी है, एक से पचास या फिर एक से सौ नंबर निकलेगा, आज खेल ही लो लॉटरी एक बार, ठीक है। एक से पचास या फिर एक से सौ नंबर निकलेगा, ठीक है। अब बेसिकली तुम लोग को ये बताना है कि वीक फॉर्म एफिशिएंट है कि वीक फॉर्म इनएफिशिएंट है। वीक फॉर्म एफिशिएंट है, यहाँ पर ऑफलाइन में बच्चे बोल रहे वीक फॉर्म एफिशिएंट है, ऑनलाइन में खाली जयली बोली है इनएफिशिएंट, बाकी लोग क्या है, सो रहे हैं क्या? अब प्रथम बंसल बोल रहे हैं weak form efficient. Weak form तुम क्या बोला, क्यों? वेरी गुड। अरे लास्ट दस दिन का डेटा जब निकालेगा लॉटरी का, तो अगर लास्ट दस दिन का डेटा निकाला तो लास्ट दस दिन का डेटा से ये कहां पता चल रहा है कि कल रात को वो लड़की क्या निकालेगी, समझा? तो वीक फॉर्म एफिशिएंट हुआ। पास्ट ट्रेंड को तुम एनालाइज करके फ्यूचर में तो कुछ प्रेडिक्ट ही नहीं कर पा रहे। So weak form efficient. Technical analysis का मतलब क्या, तुम पास्ट ट्रेंड एनालाइज कर रहे हैं, तुम पास्ट ट्रेंड को एनालाइज कर रहे हैं और तुम देख रहे हैं कि फ्यूचर प्रेडिक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो लॉटरी में तो नहीं हो रहा है, तो मतलब वीक फॉर्म एफिशिएंट, ठीक है। अच्छा अब एक लेवल ऊपर आओ, तो अब जैसे ये था वीक फॉर्म में टेक्निकल एनालिसिस, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख रहा हूं एक चीज बस के लिए लिख रहा हूं, टेक्निकल एनालिसिस। टेक्निकल एनालिसिस का दूसरा नाम होता है चार्टिस्ट एनालिसिस।
ठीक है। अब जैसे मैंने आपको फंडामेंटल बताया कि तुम अकाउंट, तुम पूरा एनुअल रिपोर्ट पढ़ रहा है, तुम कंपनी का सेगमेंट स्टडी कर रहा है, रेशियो स्टडी कर रहा है, अकाउंटिंग सारा, फाइनेंस फॉर सब कुछ तुम माने फंडामेंटल्स तुम पूरा कंपनी का चेक कर रहा है, प्रमोटर होल्डिंग कैसा है, डिविडेंड कैसा है, ग्रोथ कैसा है, प्रॉफिट है कि नहीं है, कंपनी में चोर चमार टाइप का लोग तो नहीं है ना, कंपनी एम्प्लॉय वेल भी, सब कुछ देख रहे हो तुम, पूरा फंडामेंटल है कंपनी पूरा तुम रिसर्च कर लिया, तुम ऑन ग्राउंड पहुंच गया। जो लोग होता है ना एक्चुअल में फंडामेंटल एनालिस्ट लोग पहुंच जाता है, कंपनी अपना बैलेंस शीट में दिखा रखा है कि हमारा 500 करोड़ का प्रॉपर्टी है, 1 लाख स्क्वायर फुट का हमारा वेयर हाउस है मेन मेन सिटी में, पहुंच जाएगा, बोले दिखाइए, ऐसे नहीं बोलेगा दिखाइए, बट वो अपना तरीका से मतलब समझ जाएगा, देखेगा कि है कि नहीं एक्चुअल में। फर्जी भी तो हो सकता है, कंपनी में लाखों करोड़ों का एसेट होता है, तुमका मिलाने जाता है शेयर खरीदने से पहले, लेकिन जो लोग को बड़ा पैसा लगाना होता है वो लोग ठीक चला जाता है, समझा। आज जैसे एचडीएफसी बैंक है, एचडीएफसी बैंक अपना रिपोर्ट में रिलीज करा रहा है, एसएनपी को पैसा दे दिया होगा और रिलीज करा रहा है अपना, अ, उसमें कि, अ, हमारा क्रेडिट क्वालिटी पहले से इंप्रूव हुआ है। क्या प्रूफ है भैया? पूरा तुम घाटेगा, जिसको बड़ा पैसा लगाना है वो पूरा घाटेगा, ठीक है ना, वो ट्रैक करेगा पूरा डेली इसको फंडामेंटल। तो अगर मान लो तुम फंडामेंटल एनालिसिस का मतलब क्या होता है, past history, past history as well as all publicly available information. Publicly available में कंपनी का पूरा एनुअल रिपोर्ट सब कुछ आ गया पब्लिकली अवेलेबल में, बस खाली कंपनी फ्यूचर में क्या डिसीजन लेने वाला है ये जब तक फर्म नहीं है तब तक कंपनी अनाउंस नहीं करेगा, ठीक है ना। आज जैसे मेरा एग्जांपल लो, हो सकता है मैं छह महीना बाद जॉब में जाने का सोच रहा हूं, मेरे मन में है, बट जब तक मैं श्योर नहीं हूं, जब तक मैं चीज सेट नहीं कर लेता हूं, मैं ये इंफॉर्मेशन अपने क्लास में रिलीज नहीं करूंगा। तो कंपनी मान लो दो बड़ा बड़ा कंपनी का मिलन हो रहा है, मर्जर, या फिर दो कंपनी अलग अलग हो रहा है, डी मर्जर, ठीक है ना, तो कंपनी ये सब चीज पब्लिक नहीं करेगा क्योंकि उसका इंपैक्ट डायरेक्टली उसके शेयर प्राइस पे आएगा। तो फंडामेंटल एनालिसिस का कैसे होता है? फंडामेंटल एनालिसिस पूरा पब्लिकली अवेलेबल इंफॉर्मेशन को देखते हुए होता है, और अगर तुम सारा पब्लिकली अवेलेबल इंफॉर्मेशन को ले करके भी फंडामेंटल एनालिसिस करके भी सुपर नॉर्मल प्रॉफिट नहीं कमा पा रहा, इसका मतलब है the market is semi strong form efficient. एक सेकेंड, एक सेकेंड, अगर तुम फंडामेंटल एनालिसिस करके एसएनपी सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कमा पा रहा है तो बताओ कि मार्केट क्या है? Weak form efficient. Weak form efficient में क्या है? टेक्निकल एनालिसिस से तुम एसएनपी नहीं कमा सकते, बट फंडामेंटल एनालिसिस से तुम कमा सकते हैं। क्यों? क्योंकि तुम खाली पास नहीं, तुम ऑल अवेलेबल इंफॉर्मेशन को यूज करके तुम एनालिसिस कर रहे हैं।
ठीक है ना। अच्छा एक और, तुम्हारा ना एक बड़ा कंपनी में जो सीएफओ है वो तुम्हारे पापा के दोस्त है, वो तुम्हारे पापा को बोले और तुम्हारे पापा तुमको बोले अभी कंपनी में हलचल होने वाला है, उठा लो एक लाख पीस, ठीक है ना। पांच रुपए का शेयर था, बोला डबल हो जाएगा, डबल। और तुम्हारा बहुत अच्छा तीन चार दोस्त लोग था, stock market enthusiast, trader, investor, hashtag, ठीक है ना, हैशटैग पर्सनल फाइनेंस, लिंक्डइन खोलना मिल जाएगा, हैशटैग फाइनेंस इन्फ्लुएंसर, हैशटैग, ठीक है ना, हैशटैग डेरिवेटिव्स ट्रेडर, ठीक है, मिलेगा बहुत सारा, ठीक है। सो हमको तो बहुत हंसी आता है भाई, ठीक है। ट्रेडिंग किया, एक होता है कि 500 का प्रॉफिट कमाए, चलो अच्छा बात है। एक है कि लॉस को भी पोस्ट करते हैं, जिसमें फर्स्ट लॉस इन डेरिवेटिव्स, ठीक है, लॉट टू लर्न। <laughs> हम बोला भाई क्या गजब है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, ठीक है। तो अब इसमें जैसे क्या है, तो ये जो खबर वाला जो चीज होता है इसको बोलते हैं इनसाइडर ट्रेडिंग। अगर तुम इनसाइडर ट्रेडिंग जैसे बैंड है, सब जगह पे बैंड है, ठीक है ना, तो अगर तुम इनसाइडर ट्रेडिंग करके, अगर तुम इनसाइडर ट्रेडिंग करके भी एसएनपी नहीं कमा पा रहे, इसका मतलब market is strong from efficient. Basically insider trading तुमसे हो ही नहीं रहा है। आज एक बात बताओ, तुम किसी कंपनी का डायरेक्टर को फोन मिला है, कल आप क्या करने वाले, एक तबड़ाक लगाएगा फोन के अंदर, तुम्हारा नंबर ब्लॉक करा देगा, तो नहीं हो सकता। इट्स वेरी, समझो अगर मान लो इनसाइडर ट्रेडिंग से एसएनपी आता तो बेसिकली जो बड़े-बड़े कंपनी में जो डायरेक्टर्स हैं तो वो लोग तो करोड़ों रुपया, बहुत लोग करता भी है करने वाला अलग-अलग तरीका से, बट ये लोग क्या बोलता है कि डायरेक्टर का जो शेयर रिपोर्ट्स है, जो बड़े कंपनी में डायरेक्टर है, मैनेजर है, उन लोग का शेयर ट्रेडिंग हिस्ट्री से देख करके ऐसा लगता नहीं है कि भाई इनसाइडर ट्रेडिंग से कोई एसएनपी कमा पा रहा है। This is the point. बात ये नहीं है, तुम समझो, बात है कि तुम कंसिस्टेंटली कैसे कमाएगा, समझा। एक बार तुम एक लाख रुपए लगाया, तुमको डेढ़ लाख आ गया, वो उसका बात हो ही नहीं रहे। बात है कि तुम कंसिस्टेंटली पांच साल, दस साल, पचास साल क्या इस स्ट्रेटेजी से पैसा कमा सकता है? The answer is no. अभी जैसे एक कंपनी में हुआ था, क्या नाम था उस कंपनी का, जिसका पहले वो लोग बोला कि वो लोग वैक्सीन रिलीज कर दिया है, एक यूएस में या फिर यूके में कहीं पर, मेरे को नाम नहीं याद आ रहा उसका, कोरोना वायरस के टाइम पे पहले वो लोग बोला था कि वो लोग वैक्सीन रिलीज कर दिया है, ठीक है। और वो लोग क्या किया था, पहले बहुत सारा कॉल ऑप्शन खरीद लिया था, ठीक है। तो कंपनी का कॉल ऑप्शन मतलब क्या, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, ठीक है। तो वो लोग बहुत सारा कंपनी का ऑप्शंस खरीद लिया और फिर ये न्यूज रिलीज किया, तो कंपनी का शेयर प्राइस पूरा ऊपर भाग गया, और जैसे ऊपर भागा तो कॉल में भयंकर पैसा छापा, फिर बेच दिया।
और अल्टीमेटली हुआ क्या, फिर बाद में बोला अरे नहीं हम लोग का तो ट्रायल सक्सेसफुल नहीं हुआ। अल्टीमेटली क्या हुआ, शेयर प्राइस दोबारा गिर गया, मरा कौन, रिटेल इन्वेस्टर, ठीक है। तो ये सब टाइप में अभी इंडिया को रेगुलेट करने के लिए, इंडियन मार्केट्स को रेगुलेट करने के लिए SEBI, securities and exchange board of India, ठीक है ना। Now SEBI regulates whether these kinds of, बहुत सारा कंपनी में ना रोक लगा देता है कि एक, एक, एक हफ्ता तक तुम इसका में एफएनओ में ट्रेडिंग नहीं कर सकता है, ये कंपनी इलिक्विड है बहुत ज्यादा, तो वो समय एसईबी का बहुत सारा रेगुलेशन है, ठीक है ना। आज जैसे मान लो तुम अगर कोई भी कंपनी का शेयर खरीदता है तो तुम रैंडमली नहीं खरीद सकता नियम अनुसार, तुमको बेसिकली पता होना चाहिए कि भाई हम इस कंपनी का शेयर क्यों खरीद रहे हैं। तुम्हारे पास कभी भी चिट्ठी आ सकता है। देखो नॉर्मली जो बहुत लिक्विड स्टॉक्स होता है उसमें उसमें नहीं आता है, बट बहुत ही इलिक्विड स्टॉक है, जैसे एलगी रबको एक कंपनी है फॉर एग्जाम्पल, कोई भी ऐसा स्टॉक है जो बहुत ज्यादा इलिक्विड है, उतना ज्यादा वॉल्यूम नहीं है, अगर तुम वो सब में ट्रेडिंग करते हो, मोस्टली बीएसई का स्टॉक्स में होता है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का स्टॉक्स में होता है, तो उसमें बेसिकली क्या होता है ना कि जो छोटे पेनी स्टॉक्स होते हैं, अगर तुम उसमें ट्रेडिंग करते हो तो तुमको पूरा बेसिकली बताना पड़ेगा कि मैंने ऐसा क्यों किया है, अगर, अगर चिट्ठी आता है तो, ठीक है। सो थ्री फॉर्म्स। आज जैसे मान लो, अगर मान लो market is semi strong form, ठीक है ना, इनसाइडर ट्रेडिंग को लेके लॉज बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट नहीं है, बहुत ज्यादा स्ट्रिंजेंट नहीं है, तो उस केस में बेसिकली क्या होगा, it is possible to earn SNP from insider trading, ठीक है ना। सो सेमी स्ट्रॉन्ग में हम लोग लिख देंगे फंडामेंटल एनालिसिस, ठीक है, और यहां पर हम लोग लिख देंगे इनसाइडर ट्रेडिंग। यहां तक सबको क्लियर है, यस और नो? यहां तक सबको क्लियर है, यस और no? Strong form efficient market hypothesis में बेसिकली हम लोग क्या बोल सकते हैं कि वो सारा का सारा जो इंफॉर्मेशन है ना सब है उसके स्टॉक प्राइसेस में, मैंने जो पब्लिकली अवेलेबल है वो भी और जो इनसाइडर है वो भी, ठीक है। एक बात बताओ, तुम लोग से डिस्कस कर रहे हैं, इंडियन मार्केट्स क्या है, तुमको क्या लगता है बताओ? इंडियन मार्केट्स क्या है बताओ? सेमी स्ट्रॉन्ग फॉर्म क्यों है बताओ, कैसे समझाएगा तुम लोग? या फिर मान लो यूएस का यूके का मार्केट्स क्या है, कैसे बताएगा तुम लोग, बताओ मेरे को। यस, मैं जिससे पूछूंगा वो जवाब देंगे। सबसे पहले अनुष्का नानावटी से स्टार्ट करते हैं, आप बताइए।
Semi strong.
क्योंकि पब्लिकली जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल है उसी से हम कर पाएंगे ना प्रेडिक्ट।
आज बहुत सारे लोग ऐसा है इंडियन मार्केट्स में तो जो टेक्निकल एनालिसिस भगवान है वो लोग के लिए, कैंडल स्टिक्स मैंने ऐसा है और तुम्हारा बॉलिंजर बैंड्स है, ऐसे करके मेरे को तो उतना आता नहीं है, ईएमए है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, तो मतलब वो लोग के लिए भगवान है वो सब इंडिकेटर्स। मैंने बेसिकली टेक्निकल एनालिसिस में क्या होता है, बहुत सारे इंडिकेटर्स रहते हैं और वो पॉपअप होता है कि भाई देखो अब ये शेयर में ये ब्रेकआउट आने वाला है। तो बेसिकली टेक्निकल एनालिसिस में भी लोग हैं जो लोग एसएनपी कमा रहे हैं, फंडामेंटल एनालिसिस में भी लोग हैं जो लोग एसएनपी कमा रहे हैं, बहुत सारे लोग ऐसा भी है जो खबर न्यूज में भी इंसाइडर में भयंकर पैसा छाप रहे हैं। So how will you basically test the efficiency of the market? This is the question. पहले तो मैंने तुमको ये समझाया कि भाई Efficient Market क्या होता है। अब हम लोग ये पढ़ लिए कि भाई एफिशिएंट Forms of Efficiency क्या क्या होता है। अब बेसिकली क्या अपने को पढ़ना है कि तुम टेस्ट कैसे करेगा कि वीक फॉर्म है कि सेमी स्ट्रॉन्ग फॉर्म है कि स्ट्रॉन्ग फॉर्म है, समझा? तो जैसे मान लो मैं बोलता हूं कि जो वीक फॉर्म है, कोई, कोई मतलब जैसे वीक फॉर्म है तो मैं बोलता हूं कि जैसे मान लो मैं एक तरफ एक बंदर ले लिया मंकी, ठीक है, और एक तरफ मैंने एक चार्टिस्ट एनालिसिस को ले लिया मैंने, या फिर मान लो टेक्निकल एनालिस्ट को ले लिया, ठीक है। मैं मंकी को बोला कि भाई मैं तेरे को एक लाख रुपए देता हूं, तू दस हजार रुपया करके दस स्टॉक में सेलेक्ट कर ले, समझ गए ना बंदर, और हम लोग एक साल के बाद में देखेंगे कि वो स्टॉक्स कहां पर है। और वहीं पर मैं टेक्निकल एनालिस्ट को बोल दिया कि भाई मैं तेरे को एक लाख रुपया देता हूं, तू दस हजार रुपया करके दस ठो स्टॉक में अपना जो भी तेरे को टेक्निकल सब समझना है तो वो करके पूरा पैसा लगा, ठीक है, और दोनों के बीच में डिफरेंस देखेंगे। अगर दोनों के बीच में बहुत ज्यादा फर्क नहीं आया, इसका मतलब क्या है? वीक फॉर्म एफिशिएंट है। क्योंकि अगर वीक फॉर्म एफिशिएंट है तो क्या नहीं काम करेगा? क्लियर हो गया ये वाला चीज, सबको क्लियर हो गया? जो देखो इतना लंबा लंबा पैरा में लिखा, हम एक एक सेकंड में समझाते चल रहे, ठीक है। ये मत बोलना कि कम पढ़ाया, वर्ड टू वर्ड नहीं पढ़ाया, ठीक है, ठीक है, समझ में आ गया? ये सबको ऑनलाइन में भी समझ में आ गया सबको? ये सुनो, जयली को तो नींद आने लग गया अब हमको लग रहा है। बाकी लोग जो लोग अंश परमर ये लोग वंशी ये तो सो रहे लोग सब, ठीक है। चलो दूसरा, आ, हम लोग बात करते हैं स्ट्रॉन्ग फॉर्म का, ठीक है, स्ट्रॉन्ग फॉर्म का। तो स्ट्रॉन्ग फॉर्म को कैसे टेस्ट कर सकते हैं? तुम कंपेयर करो एक नॉर्मल इन्वेस्टर का शेयर रिपोर्ट को वर्सेस डायरेक्टर का शेयर रिपोर्ट को। तो डायरेक्टर का share report, director will have access to all the sensitive non publicly available information, but the investor will not have, right? So if there is major difference, then this means that the market is not strong form efficient. But if there is no major difference, then the market is, is it clear? But it is very difficult to get the share report dealings of a director. मैं विश्वास कराता हूं आपको, अभी जैसे आप कमाते नहीं हो, बहुत लोग जो रिसेंट में कमाना चालू किए होंगे क्योंकि CM2 का बैच चल रहा है, तो एक कमाई ऐसा चीज होता है ना जो बहुत पर्सनल होता है। आज जैसे मान लो मेरे और मेरे भैया का बॉन्डिंग बहुत स्ट्रांग है, तो हम लोग का बिजनेस कॉमन है, तो वी ऑल नो कि भाई कैसे क्या है, ठीक है ना। माने हम लोग के फैमिली में सबको पता है कि हम लोग का किससे क्या कमाई वगैरह है, बट मैं कभी भी किसी के संग वो चीज शेयर करने में उतना कंफर्टेबल नहीं रहूंगा। समझ में आ रहा है तुम लोग को मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? तो एक डायरेक्टर अपना शेयर रिपोर्ट डीलिंग मेरे को क्यों देगा? आज जैसे मान लो तुम बोलते हो कि नहीं मैं टेस्ट करना चाहता हूं कि इंडियन मार्केट स्ट्रॉन्ग फॉर्म, मार के भगा देगा, निकल, कंपनी का डायरेक्टर है वो, ठीक है ना, तो वो बोलेगा कि भीख कहीं और जाके मांग, मैंने उसको वो क्यों देगा? So getting the data is very difficult for testing strong form efficiency, ठीक है। अगर डिफरेंस स्ट्रॉन्ग फॉर्म में इनएफिशिएंट हो जाएगा ना, बिकॉज इनसाइडर ट्रेडिंग से कमा पा रहा है, ठीक है ना। हाउ विल यू मेजर कि जो सेंसिटिव डेटा है वो मार्केट में ऑलरेडी इंक्लूडेड है कि नहीं? नहीं समझा? जैसे मान ले मर्जर का कोई न्यूज है या फिर हाई डिविडेंड पे आउट का कोई न्यूज है, तो हाउ विल यू मेजर कि भाई इसका इंपैक्ट मार्केट में आ चुका है कि नहीं आ चुका है? अगर मार्केट एफिशिएंट है तो इसका मतलब क्या होगा? कोई भी रैंडम न्यूज आए, कोई भी फर्क, पागल मारेंगे उठा के, सो रहा है क्या? कोई भी रैंडम न्यूज आएगा तो उसका इफेक्ट इंस्टेंटली आएगा। अगर मान ले पॉजिटिव न्यूज है तो उसकी वजह से शेयर प्राइस अगर बढ़ना होगा तो इंस्टेंटली बढ़ेगा, गिरना होगा तो इंस्टेंटली गिरेगा, हौले हौले नहीं होगा कोई भी चीज। हौले हौले वाला काम कौन से मार्केट में है? इनएफिशिएंट मार्केट में, ठीक है ना। अब आते हैं मेन में, वीक हो गया, स्ट्रांग हो गया, सेमी स्ट्रांग, ठीक है। तो सेमी स्ट्रांग का मतलब समझना, सेमी स्ट्रांग का मतलब समझना, अब जैसे मान ले आ, बहुत बार कंपनी डायरेक्टली कोई चीज अनाउंस नहीं करता है, बट कंपनी में मीटिंग्स वगैरह चलता है, ठीक है, कंपनी में मीटिंग वगैरह चलता है। आज जैसे मान ले कि आ, कोई कंपनी ये बेसिकली टॉकिंग टर्म्स में है कि वो अब जैसे जियो है, ठीक है ना, अब की बार आईपीएल शायद जियो पूरा वो कर रहा है, माने जियो सिनेमा में हो रहा है, ठीक है, मैं देखता नहीं हूँ, मेरे को मेरे को पता है चीज। तो जैसे मान ले ये जो चीज है ना, तो this is a very positive thing from the market point of view कि भाई वो फ्री में, आई गेस फ्री में पैसा नहीं ले रहा है। तो द पॉइंट इज कि अगर मान ले ये उसके एम्प्लॉइज को पता होगा, टॉप लेवल मैनेजर्स को पता होगा, जो उस पर काम कर रहे होंगे प्रोजेक्ट में उनको पता होगा, राइट? तो बात तो फैलता ही है। So these are known as rumours. आज जो हाई लेवल कॉर्पोरेट में होते हैं लोग उनसे कनेक्शन बनाते हैं कि भाई ये मेरे को कंपनी के बारे में कोई तो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन देगा, बात ही बात में लोग बैठते हैं पब्स में, प्लेसेस में, समझना है? कॉर्पोरेट पार्टी मतलब क्या होता है, लोग बैठते हैं आपस का बात निकालने के लिए। ये हार्श रियलिटी है। अभी तुम लोग नादान है इसलिए हम तुम लोग को अभी से बता रहे हैं। लोग बैठते हैं मन का बात निकालने के लिए, दिस इज द रियलिटी, कोई बोलता नहीं है। आज चलना तेरे से मिलने का इच्छा हो रहा है, मिलने का इच्छा नहीं हो रहा है, वो चाहता है कि बताओ मेरे को कि क्या चल रहा है तुम्हारे कंपनी में, कुछ तो मिल। जो शेयर मार्केट का आदमी होगा ना वो ऐसा ही होता है, रेगुलरली मीटअप्स वगैरह होते हैं, डेफिनेटली एक टच बनता है, बॉन्ड बनता है। टच बॉन्ड क्या होता है, इसी के लिए होता है, ठीक है ना। तो एक तो ये रूमर वाला चीज हो गया कि तुम एक्चुअल डेट क्या मानेगा, जिस दिन से रूमर फैलना चालू हुआ कि जिस दिन एक्चुअली कंपनी ये अनाउंस किया। अब जैसे बता रहा हूं, एचडीएफसी बैंक और एचडीएफसी मर्ज होके एक हो जाएगा, ठीक है, बहुत साल पहले से ये बात चल रहा है, अभी अनाउंसमेंट आया कि होगा तो कंपनी का बेसिकली बढ़ा, अब होने में भी टाइम है, ठीक है ना। बट ये चीज तो अगर मान लो बहुत साल पहले से रूमर चलते आ रहा है तो लोग क्या सोचेंगे, यार I should be the first one to get hold of this opportunity, I should be the first one to get hold of this opportunity, so I should buy it right now at a good price. But I thought that I am the first one, but there were more than 1 lakh investors before me who thought they were the first one. So don't you think the price will already be somewhat adjusted? मैंने इसलिए बोला active investors, profit hungry investors who are actively looking for stocks in the market. ठीक है ना? So how will you decide on the date कि भाई कौन सा दिन को हम अनाउंसमेंट का वो माने? अब जैसे मान ले अगर कोई पॉजिटिव न्यूज आता है, एक्चुअल में मार्केट में क्या होता है मैं बताता हूं। एसबीआई का न्यूज आया, एसबीआई बीट स्ट्रीट एस्टिमेट्स, बीट स्ट्रीट एस्टिमेट्स मतलब परफॉर्मेंस फाड़ है, ठीक है ना। अल्टीमेटली तुम देखिएगा उस दिन शेयर प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ता नहीं है, उस दिन शेयर प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ता नहीं है। जिस दिन से रूमर फैलना चालू हुआ उस दिन से थोड़ा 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 बढ़ना चालू होता है। अल्टीमेटली क्या होता है, रिजल्ट वाले दिन जब बढ़ना चाहिए तब गिरता है। क्यों बोलते हो? इंपैक्ट जो आना था आ चुका है, क्योंकि मार्केट एफिशिएंट है, इंडियन मार्केट एफिशिएंट है, इनएफिशिएंट नहीं है। रिजल्ट आया, जो बढ़ना था थोड़ा बहुत बढ़ गया। रिजल्ट वाले दिन मान ले बहुत ज्यादा वॉलेटाइल है, ऊपर नीचे ऊपर दो रुपए ऊपर नीचे दो तीन चार रुपए ऊपर नीचे किए जा रहे किए जा रहे। रिजल्ट आया हल्का सा बढ़ा, अब देखिएगा सेल ऑफ आना चालू हो गया। क्यों? अरे उठाया तो, तो एकदम कम दाम में उठाया था रूमर के बेसिस में, तो उसका इंपैक्ट तो शेयर प्राइस में ऑलरेडी आ गया। नहीं समझा? तो इसको बोलते हैं इंफॉर्मेशन एसिमेट्री। तुम कौन सा डेट मानेगा कि एसबीआई अब की बार का रिजल्ट फाड़ होगा, उसका नेट एसेट क्वालिटी इंप्रूव हो गया है, उसने भयंकर फाड़ के प्रॉफिट कमाया, बहुत सारा लोन्स बांटा है, ठीक है। तो ये एक चीज हो गया। अब मैंने एक और चीज बताया, हौले हौले वाला चीज, ठीक है। अगर मार्केट एफिशिएंट होगा ना तो उसका जो इंपैक्ट है वो इंस्टेंट आएगा, हौले हौले नहीं आएगा। हौले हौले का मतलब क्या होता है, अब जैसे मान ले ए प्लस बी मिलके सी हो जाएगा, ठीक है, ए प्लस बी मिलके सी हो जाएगा। अगर सी हो जाएगा तो जैसे फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूं, शेयर प्राइस हो जाना चाहिए था 900, बट हुआ है अभी तक 800। अब धीरे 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 करके बढ़ेगा, मतलब this is a kind of inefficiency, क्योंकि हौले हौले हो रहा है, होना तो इंस्टेंट चाहिए था, बट यहां पर कहीं ना कहीं मार्केट्स आर इनएफिशिएंट। क्यों बोलते हो? देखिएगा अगर एसबीआई का पॉजिटिव न्यूज आया है या फिर कोई कंपनी डिविडेंड अनाउंस किया है, ठीक है ना, तो अल्टीमेटली होता क्या है तुम देखेगा वो धीरे धीरे करके इंपैक्ट लेता है। हमेशा डे वन पे ऐसा नहीं कि पूरा एकदम जाके रुक गया, नहीं, वो हल्का सा बढ़ता है फिर गिरता है हल्का सा। तो मार्केट बेसिकली करेक्ट करता है अपने आप को ओवर टाइम। मार्केट में क्लींजिंग फेज आता है, जैसा अभी देखो दो तीन दिन के नीचे बैंक निफ्टी 800 पॉइंट गिरा था, तो बहुत ज्यादा। और एक चीज जो है जो बेसिकली क्वेश्चनेबल है कि मार्केट एफिशिएंट है कि नहीं है, is over and under reaction, जो यहां पर ऐसा होता है। जैसे मान ले जो लोग रेस टू, रेस टू कौन कौन देखा, हाथ उठाओ, तुम देख लिया race two, race two online में कौन कौन देखा? हर्ष देखा है, और तुम लोग प्लीज मूवीज वूवीज देखना चालू करो, और कोई नहीं देखा है, दो ही जन देखा है बस, हर्ष गुप्ता। रेस टू सैफ अली खान, दीपिका पादुकोण, जॉन अब्राहम, ये भी नहीं देखा है तुम लोग, प्रगति बंसल, अनुष्का, हाँ सब लोग देखा है। तो रेस टू में क्या होता है, रेस टू में जब रेस में जब सैफ अली खान और जॉन अब्राहम फर्स्ट टाइम मिलता है, तो पहले जॉन अब्राहम अपना घोड़ा में पैसा लगाता है, फिर अपना हीरो सैफ अली खान, तो वो बोलता है 1 मिलियन ऑन ब्लू लाइटनिंग, ऐसे बोलता है वन मिलियन और ब्लू लाइटनिंग। तो फिर दीपिका पादुकोण का उसका आंख आई कांटेक्ट होता है, फिर वो दीपिका पादुकोण उसको बोलती है for your kind information blue lightning आज तक एक भी रेस नहीं जीता है। तो फिर सैफ अली खान उसको बोलता है इसलिए तो आज जीतेगा, ठीक है। तो ये लोग क्या बोलते हैं, past losers tend to be future winners and future, I mean sorry, and past winners tend to be future losers. मतलब आज तक एक भी रेस नहीं जीता क्या, इसलिए आज जीतेगा, और फिर लास्ट में जीत जाता है, वो जीतेगा जिसमें सब फैसला लगा, जीत, जीते, जीतेगा वही घोड़ा जीतेगा। तो बोलता है मैंने अपने जॉकी को छोड़ के बाकी सारे जॉकी को खरीद लिया था, मैंने अगर मैंने दस घोड़ा दौड़ा तो नौ जॉकी को वो बाई इन कर लेता है, ऐसा मतलब वो मूवी में बोलता है, ठीक है। तो अब ये भी तो एक टाइप का ओवर अंडर रिएक्शन हुआ ना, बिकॉज क्या बोलता है पास्ट में जो कंपनी खराब परफॉर्म किया है, लोग क्या करते हैं बहुत बार मोमेंटम इफेक्ट्स देखते हैं। आज मैं खुद बायस्ड हूं 52 वीक हाई लो से, 52 वीक हाई लो से। ये लोग क्या लगता है, मेरे को क्या लगता है यार ये कंपनी का शेयर ना बहुत ज्यादा बढ़ गया, इसका पुट ले लेते हैं, ये कंपनी का शेयर ना बहुत ज्यादा गिर गया, इसका कॉल ले लेते हैं। बट एक्चुअल में वैसा होता नहीं है, ये बायस है। एक्चुअल में वैसा होता नहीं है कि पास्ट में जो हारा है वो आगे जाके जीतेगा ही, ऐसा जरूरी नहीं है। टर्न अराउंड का प्रोबेबिलिटी बहुत कम होता है, और पास्ट में जो जीता है वो आगे जाके हारेगा ऐसा जरूरी नहीं है, कि कंपनी जो चला रहा है एक्चुअल में मैटर वो करता है। अब जैसे समझो मैं बोलता हूं कि भाई fifty two week high low, हम क्या करता है पता है, मेरा, मेरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, why I don't do direct equity and I shifted to mutual funds, खोची है। What we should do is कि भाई we should cut our weeds and grow our roses. Cut our weeds and grow our roses मतलब जो शेयर में तुमको नुकसान हो रहा है तुम उसको बेच डालो, और जो शेयर में तुमको ग्रीन दिख रहा है उसको हाथ में मत डालो, मतलब उसमें एकदम हाथ मत डालो, ठीक है ना। बट हम लोग करते क्या है, जो जो देखेंगे, मान ले एक महीना बाद पोर्टफोलियो खोला, जो जो हरा में है बेचो, नीचे आएगा दोबारा खरीद लेंगे, बट वो नीचे कभी आता ही नहीं है, ठीक है ना। और जो जो लाल में लॉन्ग टर्म शेयर है, हम बेचेंगे जब मेरा बेटा का शादी होगा, हम बेचेंगे जब मेरा बेटा एमबीए करने जाएगा, हम बेचेंगे जब उसका लड़का, क्योंकि पता है ना अभी बेचेगा तो नुकसान है। लॉस बुकिंग बहुत ज्यादा जरूरी होता है शेयर मार्केट में, ठीक है ना। So basically 52 week high low, तो past winners tend to be future losers and future, I mean sorry past, समझ गया ना, वो ऑपोजिट। तो ये भी इन सब के रीजंस की वजह से basically it's difficult to test कि भाई सेमी स्ट्रॉन्ग फॉर्म एफिशिएंट है कि नहीं है, because all publicly available information में तो पहले क्या क्या आ गया पहले ये बताओ, ठीक है ना। So it's not that easy, ठीक है। एक बार मैं गो थ्रू कर लेता हूं आप लोग को। <clears throat> Past winners tend to be future losers and vice versa. Overreact to past performance, मतलब पास्ट में अब जैसे मान ले ना बायस आ जाता है कि कोई कंपनी पास्ट में जैसे टाटा पावर है, ठीक है ना, टाटा है एक तो ऊपर से पावर सेक्टर है, ठीक है ना, अदानी विलीमार है, पोर्ट्स का राजा कौन है, अडानी है, ठीक है ना, उसका जो तेल आता है फॉर्च्यून, तो ये सब क्या लोगों को हमने बायस आ जाता है कि भाई इससे अच्छा तो कुछ है ही नहीं, ठीक है। एक कंपनी था एपेक्स फ्रोजन, अपने टाइम पे बहुत हीरो था, बट धीरे धीरे करके कंपनी का जो बेसिकली फ्यूचर प्रोजेक्शन दिखाया गया था वैसा नहीं था। एक कंपनी है डी मार्ट, फेवरेट है कि चला रहा है उसको राधा किशन दमानी है भाई, इसका कैश फ्लो का कमी थोड़ी है, ठीक है। <clears throat> एक बात बताना, एक क्वेश्चन है, ठीक है, अ, अगर मान लो जैसे मैं बोलता हूं बंधन बैंक है, बंधन का स्पेलिंग ठीक है ना, बंधन बैंक है, और मान लो एचडीएफसी बैंक है, ठीक है, ऐसा समझ लेते हैं बंधन बैंक लास्ट पांच साल से एवरेज में रिटर्न दिया है तीन परसेंट का, वहीं एचडीएफसी बैंक दिया है एवरेज में आठ परसेंट का रिटर्न। तो क्या ये EMH को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है? बोलो बोलो, क्या ये EMH को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है? सोच के बताओ, दो मिनट का टाइम ले लो।
ज़्यादा ही देगा रिटर्न अंडर अंडर देखने के बाद मतलब
हाँ
हाँ
वो देख के समझ गया। उसके बाद का तो
क्या पास जाएगा तो।
पेपर टफ आया तो उसके टर्म कर देते।
बोलो, does this contradict EMH? EMH क्या बोलता है? EMH क्या बोलता है पहले ये बता दो मेरे को। ये वाला एसी बंद कर देना दो मिनट के लिए, थोड़ा ठंडा लग रहा है। EMH क्या बोलता है चलिए बताइए, EMH क्या बोलता है ये पहले ये बताइए। EMH बोलता है कि भाई एक्सेस रिटर्न्स कमाना पॉसिबल नहीं है, बट ऐसा तो यहां पर हो रहा है, गलत। EMH क्या बोलता है? EMH क्या बोलता है कि भाई सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कमाना पॉसिबल नहीं है। तो इसका ये मतलब थोड़ी है कि अगर हम कोई रिस्की कंपनी में पैसा लगा रहे हैं, एक्चुअल में होना उल्टा चाहिए था, ये जस्ट फैक्ट्स के लिए बता रहे हैं, होना उल्टा चाहिए था, ठीक है। अगर हम कोई रिस्की कंपनी में पैसा लगा रहे हैं तो मेरा जो रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स है वो ज्यादा नहीं हो सकता है। ये कहां लिखा है? अरे भाई EMH तो कॉन्ट्राडिक्ट तब करता ना जब सारा बेसिकली समझो सारा इंफॉर्मेशन हम ले लेते, कंसिडर कर लेते, ठीक है ना, रिस्क लेवल भी सेम है, तब फिर सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कमा रहे थे, तब कॉन्ट्राडिक्ट करता। बट यहां पर हम तो ये बोल रहे हैं कि भाई Bandhan bank is three times more risky than HDFC bank. इसका एसेट क्वालिटी बहुत खराब है when compare to HDFC bank, छोटा बैंक है, ऐसा पता नहीं कितना बैंक घुस जाएगा एचडीएफसी बैंक के अंदर में, ठीक है ना। तो बात हो रहा है कि भाई रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स तो ज्यादा हो ही सकता है, ठीक है ना। लिखो EMH implies, EMH implies it is not possible to identify, EMH implies it is not possible to identify shares that offer excess risk adjusted. EMH implies that it is not possible to identify shares that offer excess risk adjusted expected returns.
EMH implies that it is not possible to identify shares that offer excess risk adjusted expected returns. Full stop. In this case, in this case of HDFC Bank, bracket में लिख देना 3%. In this case of HDFC Bank, bracket में लिख देना 3% versus Bandhan Bank, Bandhan Bank bracket में लिख देना 8%, ब्रैकेट में लिख देना 8%. In this case of HDFC Bank, bracket में क्या लिखा? 3% and Bandhan Bank bracket में लिख देना 8% are actual past returns, are actual past returns, are actual past returns, full stop. We haven't made any allowance, we haven't made any allowance, we haven't made any allowance for the relative riskiness of the two companies. We haven't made any allowance. We haven't made any allowance for the relative riskiness of the two companies. We haven't made any allowance for the relative riskiness of the two companies. Full stop. Therefore, we might say that Bandhan Bank is more risky than HDFC Bank. Than HDFC Bank. अब एक चीज समझना, EMH क्या बोलता है? बोलता है कि भाई अगर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स का बात करें तो एक्सेस रिटर्न कमाना पॉसिबल नहीं है, बट यहां पर तो ये एक्चुअल रिटर्न है, ठीक है ना, यहां पर तो रिस्क एडजस्टमेंट हुआ ही नहीं है, तो फिर तुम कैसे बोल रहे हैं, समझा? तो यहां पर तो ये एक्चुअल रिटर्न है, हो सकता है ना कि ये ज्यादा रिस्की हो, ठीक है ना। अच्छा एक और चीज समझना, हाँ बोलो।
क्योंकि रिटर्न ज्यादा है ना। अगर EMH के हिसाब से चले और अगर तेरा रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स से, अगर मान ले अगर ये दोनों रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स होता तो EMH के थ्योरी के हिसाब से पॉसिबल नहीं है ये सिचुएशन। तो ये एक्चुअल रिटर्न है, तभी बंधन बैंक में रिटर्न ज्यादा है और एचडीएफसी बैंक में रिटर्न कम है। तब क्या होगा, तुम ये बोल सकता है क्योंकि एक्चुअल रिटर्न है कि भाई बंधन बैंक में रिस्क ज्यादा है बोल के उसका रिटर्न ज्यादा है। अगर मान ले रिस्क एडजस्टेड होता तो ये सिचुएशन नहीं होता EMH के हिसाब से। It is not possible to get excess risk adjusted return. आज एक शार्प रेशियो होता है, शार्प रेशियो क्या बोलता है, रिटर्न ऑफ इक्विटी, ठीक है, minus risk free rate of return whole divide by sigma. Basically तुमको excess return per unit of risk कितना मिल रहा है, तुमको excess return per unit of risk कितना मिल रहा है, इसका बात हो रहा है, इसको बोलते हैं रिस्क एडजस्टेड। जैसे मान ले आ, अगर मान ले यहाँ पर एट है और यहाँ पर तेरा है थ्री ना, तो जैसे मान ले तेरा जो risk free rate of return है वो वन परसेंट है, तो एक्सेस रिटर्न यहाँ पर कितना आ जाएगा सात, और यहाँ पर कितना आ जाएगा दो। अब जैसे मान ले तेरा आ, यहाँ पर जो रिस्क है, मान ले तेरा यहाँ पर वन यूनिट ऑफ रिस्क है, ठीक है, यहाँ पर वन यूनिट सिग्मा वन है, बोल वो एसी चला दो, सॉरी वो इसलिए ऐसा हो रहा है, एसी चला दो, ठीक है। तो यहाँ पर तेरा शार्प रेशियो टू आएगा और मान ले तेरा यहाँ पर three point five units of risk है, तो यहाँ पर भी तेरा शार्प रेशियो टू आ रहा है, ये बात हो रहा है, ये कॉन्ट्रेडिक्ट नहीं कर रहा है। हाँ, क्योंकि यहाँ पर अगर हम लोग देखेंगे तो three point five units of risk के लिए मेरा रिटर्न है आठ परसेंट और यहाँ पर वन यूनिट ऑफ रिस्क के लिए मेरा रिटर्न है तीन परसेंट। बट अगर ऐसा होता, जैसा मान ले तेरा यहाँ पर अगर मैं बोलूं यहाँ पर है आ, दो यूनिट ऑफ रिस्क, तब तेरा यहाँ पर कितना आता शार्प रेशियो, तब EMH कॉन्ट्रेडिक्ट हो जाता, ठीक है ना। और ये एक्चुअल में भी ऐसा होता है। आज जैसे मान ले कोई भी कंपनी है तो उसका रिटर्न ज्यादा क्यों, क्योंकि वो रिस्की है। क्यों? अरे एक बात बता, रिस्क भी कम और रिटर्न भी ज्यादा, ऐसा कंपनी है तो भैया बताओ नहीं समझा? समझ गया ना? रिस्क भी कम और रिटर्न भी ज्यादा, वाह, तो सभी लोग उसमें पैसा लगाएगा, अल्टीमेटली उसका शेयर प्राइस बढ़ेगा। उसका शेयर प्राइस बढ़ने से क्या होगा, अल्टीमेटली अब अगर तुम उसको खरीदेगा तो तुम्हारा रिटर्न कम हो जाएगा, ठीक है ना? क्लियर है सबको ये वाला? जैली, you are using phone, what is this? मेरा यहाँ पर गला बैठ गया पूरा। अनुष्का नानावटी, हर्ष गुप्ता, प्रथम बंसल, बोलो कैमरा ऑन करो। नीश जैन, कार्तिक गोइंका, अंश परमर, ठीक है। ये लोग क्या बोलता है, एक जो लास्ट चीज ये लोग बोलता है इसमें, बोलता है वोलैटिलिटी का टेस्टिंग करना पड़ेगा। बोलता है जो हम लोग, सुन लो पहले, दो मिनट लगेगा। बोलता है जो हम लोग सोचते हैं शेयर प्राइसेस उससे ज्यादा एक्सेसिव वोलेटाइल है। हम लोग सोचते हैं अगर ग्राफ जाएगा ऐसे, बट वो जाता है रफली, समझो चीज को। तो बोलते हैं ये जो एक्सेसिव वोलेटिलिटी है ये क्यों आ रहा है? ये एक्सेसिव वोलेटिलिटी इसीलिए आ रहा है क्योंकि हम लोग करेक्टली डिविडेंड्स को फोरकास्ट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो एक शेयर प्राइस क्या होता है, फ्यूचर में जो डिविडेंड्स मिलेगा, मान लो मेरा स्टॉक होल्डिंग पीरियड है पंद्रह साल, तो हम क्या करेंगे, आने वाला पंद्रह साल में मेरे को कितना कितना डिविडेंड मिलेगा वो फोरकास्ट कर लेंगे, एक अप्रोप्रिएट डिस्काउंट रेट ले लेंगे और पंद्रह साल बाद कंपनी का शेयर का प्राइस क्या होगा वो ले लेंगे। सारे कैश फ्लोज को पुल बैक करेंगे तो मेरा आज का प्राइस आना चाहिए। इसको हम लोग बोलते हैं करेक्ट फोरसाइट प्राइस, ठीक है ना, बात समझना। ये लोग क्या बोलता है, जब हम लोग पास्ट का डेटा लेते हैं, जैसे आज हम लोग कहाँ खड़े हैं, आज हम लोग कहाँ खड़े हैं बताओ, आज हम लोग खड़े हैं दो हज़ार तेईस में। बोलता है अगर हम लोग को दो हज़ार, जैसे मतलब अगर हम लोग को यहाँ का प्राइस निकालना है फॉर एग्जाम्पल, तो अब हमको पता है कि एक्चुअल में पास्ट में कितना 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 डिविडेंड्स मिला है मेरे को, तो एक्चुअल में पास्ट में कितना कितना मेरे को डिविडेंड्स मिला है और एक्चुअल में पास्ट में कितना, बोलो एक्चुअल में पास्ट में क्या रेट ऑफ रिटर्न था, सब कुछ मेरे को पता रहेगा दो हज़ार तेईस में। अगर हम इन सबको लेकर के यहां वाला प्राइस प्रेडिक्ट करते हैं तो वही आ रहा है जो आज का शेयर प्राइस है। अरे वो तो होगा ही ना, सारा एक्चुअल डेटा यूज कर रहे हैं। बट अब अगर मेरे को बोला जाए कि दो हज़ार पचास का प्रेडिक्ट करो तो डिविडेंड्स हम फोरकास्ट करेंगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमको लेना पड़ेगा, और यहां वाला हम जो निकालेंगे वो क्या होगा, foresight price, ठीक है ना। तो ये लोग क्या बोलता है कि हम लोग को गलती कहां पर हो रहा है, हम लोग को गलती हो रहा है डिविडेंड्स का फोरकास्टिंग में। हम लोग डिविडेंड्स को करेक्टली फोरकास्ट नहीं कर पा रहे हैं, इसीलिए हर एक टाइम में, इसीलिए हर एक टाइम में मेरा जो प्राइस आ रहा है और जो एक्चुअल में प्राइस है उसमें बहुत फर्क है, और उसके वजह से शेयर प्राइस में बहुत ज्यादा वोलेटिलिटी हो रहा है। ठीक है, हम दो तीन लाइन रीड करते हैं आप लोग के लिए। स्टॉक प्राइसेस आर एक्सेसिव, कुछ लिखना नहीं, सुनो, stock prices are excessively volatile, ठीक है। <coughs> बोलता है मार्केट ओवर रिएक्ट करता है, मार्केट ओवर रिएक्ट करता है। ओवर रिएक्ट मतलब कोई भी पॉजिटिव न्यूज आएगा तो बढ़ना यहां तक चाहिए था तो बढ़ यहां तक जाएगा, ठीक है ना, एक्सेसिव बाइंग हो जाता है। कोई भी नेगेटिव न्यूज आएगा, गिरना यहां तक चाहिएगा, गिर यहां तक जाएगा। फिर धीरे समझ ले, अल्टीमेटली आना इसको यहीं पर है, बट वो नीचे गिर के फिर धीरे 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 करके, ठीक है। तो ये एक चीज हो गया। दूसरा ये लोग क्या बोलता है, दूसरा ये लोग क्या बोलता है, बोलता है सबसे पहले ये जो इसको बोलते हैं DCF model, discounted cash flow model, सारा कैश फ्लो को प्रेडिक्ट करके टानना, ठीक है। By using the actual dividends that were paid and some terminal value for the stock. Actual dividends that were paid, मैंने पहले का बात कर रहे हैं, and some terminal value मतलब मान लो आज का, ठीक है। He was able to calculate the perfect foresight price, the correct equity price, if market participants has been able to predict future dividends correctly. ठीक है, the difference between the perfect foresight price and the actual price arises from forecast error of future dividends. अरे भाई तुम पीछे का सारा एक्चुअल ले रहा है और सारा वो ले रहा है, तो ऑब्वियस बात है ना तुम्हारा जो प्राइस आएगा वो तो एक्चुअल ही आएगा, क्योंकि तुम्हारे पास सारा एक्चुअल डेटा है। दिक्कत तो वही है ना कि भाई डिविडेंड का फोरकास्टिंग करना है मेरे को, अगर करेक्ट डिविडेंड फोरकास्टिंग हो जाएगा, रेट ऑफ रिटर्न अप्रोप्रिएट ले लेंगे, तो ऑब्वियस बात है ना मेरे को भी फ्यूचर का करेक्ट प्राइस मिलेगा, ठीक है। अब ये लोग क्या बोलता है, if market participants are rational we would expect no systematic forecast errors. बोलता है अगर सब लोग रैशनली सोचते हैं, अगर सब लोग रैशनली सोचते हैं तो फोरकास्ट में एरर्स नहीं होगा, ठीक है। बस और क्या है, बस।
बोलता है तुमने टर्मिनल वैल्यू क्या लिया स्टॉक का, तुमने टर्मिनल वैल्यू क्या लिया स्टॉक का? अगर जैसे मान लो तुमको यहां का निकालना है, तुमने यहां का टर्मिनल वैल्यू क्या लिया, क्या एजम्पशन पे लिया, ठीक है। अगर जैसे मान लो तुमको यहां का निकालना है तो तुमने यहां का टर्मिनल वैल्यू क्या लिया स्टॉक का, ठीक है। आपने यहां से यहां तक का या फिर यहां से यहां तक का डिस्काउंट रेट क्या लिया, ठीक है। क्या आपने ऑटो कोरिलेशन को कंसीडर किया? ऑटो कोरिलेशन का मतलब क्या होता है? खुद का खुद के साथ में, माने यहां से यहां तक और फिर यहां से यहां तक, इसका जो वेरिएंसेस है, क्या आपने ऑटो कोरिलेशन, ऑटो कोरिलेशन मतलब मेरा खुद का मेरे साथ में एक टाइम पहले के, माने पहला साल और दूसरा साल में क्या चेंजेस ऑब्जर्व हुए, ठीक है। <coughs> और बहुत सारे स्टोकास्टिक ट्रेंड्स भी होते हैं, तो इनके लिए आपने क्या किया? स्टोकास्टिक ट्रेंड मतलब धीरे धीरे ऐसे फट से ऐसे करके स्पाइक आ जाएगा, फट से ऐसे तो आता ही है, आता ही है। पिछले टाइम का CM2 का पेपर में दे दिए तीन ठो और बोला बताइए कौन सा ब्राउनियन मोशन नहीं है, पूरा ग्राफ दे दिया था, ठीक है ना। तो एक में अचानक से बहुत ज्यादा स्पाइक था, तो बोलता है, मैंने अभी बता दे रहे ब्राउनियन मोशन का, तो बोलता है कि अगर स्पाइक होता है ना ऐसा कंटिन्यूअस सैंपल पाथ होना चाहिए, मैंने कंटिन्यूअस मतलब ऐसा टाइप का कुछ, यानी इसमें ऐसा अचानक से ब्रेकआउट नहीं होना चाहिए यहां से फिर यहां से ऐसे हो रहा है, यानी अचानक से ऐसा कंटिन्यूअस सैंपल पाथ होना चाहिए, ठीक है। हाँ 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 यस, तो ऑब्वियस बात है ना, कोई भी तुम अगर मॉडल बनाएगा तो उसमें एक्सेप्शंस तो होंगे ही, तो वही सबका तो क्रिटिसिज्म कर रहा है कि भाई एक्चुअल तुमने बोला ऐसा ऐसा होता है, बट एक्चुअल में तो ऐसा हो नहीं रहा है, तुम गधा बना रहे लोगों को। क्रिटिक्स क्या होता है, तो बोलते तुम गधा बना रहे हैं। कैसे गधा बना रहे हैं? तुम क्या कर रहा है, तुम 20 साल पहले का प्राइस को फोरकास्ट करना चाह रहा है। जैसे समझो ये हो गया 0, 20 और ये हो गया 40, हम लोग यहां खड़े हैं फॉर एग्जाम्पल, तुम यहां से यहां का पूरा एक्चुअल डेटा लेकर के यहां का प्राइस निकाल रहे हो, इसमें कौन सा बहादुरी वाला काम कर रहा है तुम? तुमको सारा इंटरेस्ट रेट पता है, तुमको सारा इवेंट्स पता है, तुमको एक्चुअल में पता है कंपनी कितना कितना डिविडेंड बांटा है, तो यहां का प्राइस तो कोई भी निकाल सकता है, समझा? बोला दम है तो यहां का सारा को फोरकास्ट करके तुम यहां का निकालो या फिर तुम यहां का निकालो, तब मानेंगे ना तुमको। तो मेन तो वही है ना कि फोरकास्ट एरर्स हो रहा है डिविडेंड में। तुम सोच रहे कंपनी देगा 10 रुपए, बट कंपनी कभी 12 दे रहा है, कभी 8 दे रहा है। उसके बाद में जो एक्सेसिव वोलेटिलिटी है तुमने उसका क्या किया? उसके बाद में तुमने रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या लिया? क्या तुमने वेरिएंसेस कंसीडर किए कि पहले साल में और दूसरे साल में क्या क्या डिफरेंस है?
तुमने स्टोकैस्टिक ट्रेंड्स के लिए क्या किया? तो एक्सेसिवली वोलेटाइल तो होगा ही, क्योंकि मार्केट्स ओवर रिएक्ट कर रहा है, क्योंकि मार्केट्स ओवर रिएक्ट कर रहा है, ठीक है। एक क्वेश्चन है, अगर मान लो मार्केट है स्ट्रॉन्ग फॉर्म एफिशिएंट, ठीक है, और कंपनी के बारे में कोई पॉजिटिव न्यूज आ रहा है तो क्या होगा कंपनी के शेयर प्राइस में? बताओ बताओ। हाँ, प्राइस खाली बढ़ेगा। हर्ष नानोली लिख रहा है nothing, price will rise, price will go up instantly, instantly, हौले हौले नहीं, इंस्टेंटली, क्योंकि ये एक रैंडम न्यूज है।
Yep.
मैंने बोला था स्ट्रॉन्ग फॉर्म में वो सारे न्यूज आएँगे जो पब्लिकली अवेलेबल है एंड जो कंपनी को पता है, but this is a random news. अरे एक कंपनी है तो उस पर बहुत सारा फोर्सेस एक्ट करता है, एक कंपनी पे बहुत सारा फोर्सेस एक्ट करता है, तो तुमको तो सारे फोर्सेस, अब कोई फोर्स तुम पे एक्ट करे, गवर्नमेंट बोला कि भाई इस सेक्टर में नो टैक्स, तो ये तुमको थोड़ी पहले से पता था कि इस सेक्टर में नो टैक्स, ठीक है। सो बेसिकली क्या होगा, the price should go up immediately without bias, क्योंकि market is what, efficient. Efficient market में इंस्टेंटली होगा ना, हौले हौले इंस्टेंटली, ठीक है। उसके बाद में माने ये भी बोल सकते हैं कि मार्केट ओवर रिएक्ट या फिर अंडर रिएक्ट नहीं करेगा, ठीक है। एक और चीज, अगर मान लो semi strong form of efficiency है, सेमी स्ट्रॉन्ग फॉर्म, ठीक है ना, semi strong form of efficiency है, तो एक लाइन बोल रहे हैं, no investor, no investor will beat the market, will beat the market in long term, true और false? Hmm hmm beat the market मतलब super normal profit over and above the average returns.
No investor will beat the market, semi strong form है, स्ट्रॉन्ग फॉर्म नहीं है। तो किससे होगा? इनसाइडर ट्रेडिंग से होगा, तो बोलो इनसाइडर से होगा। और दूसरा क्या है? उसका स्किल है, उसका स्किल है, उसका स्किल है, या फिर वो एक्सेस रिटर्न के जनरेट करने के लिए एक्स्ट्रा रिस्क ले रहा है। अगर निफ्टी में मान लो निफ्टी का वोलेटिलिटी है दस परसेंट, वो पचास परसेंट रिस्क, पचास परसेंट रिस्क लेने के लिए रेडी है। ऑप्शन में एक दिन में पैसा जीरो भी होता है, एक दिन में पैसा चार गुना भी होता है, तो वो ऑप्शन में खेल रहा है, तो ऑब्वियस बात है कि वो एक्सेस रिटर्न कमाने के लिए हकदार है, क्योंकि वो रिस्क एक्स्ट्रा ले रहा है। या तो उसके पास इनसाइड इंफॉर्मेशन है, या तो उसका स्किल है, ठीक है ना, या फिर वो रिस्क ज्यादा ले रहा है, ठीक है ना। अरे ऑब्वियस बात है, कोई रिस्क ज्यादा लेगा तो वो तो रिटर्न ज्यादा कमाने का हकदार है, तो कमाएगा नहीं वो अलग बात है, बट कमा तो सकता है, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं कि कोई भी इन्वेस्टर लॉन्ग टर्म में मार्केट को बीट नहीं कर सकता है, ठीक है ना। ओके, वन मोर, हमने बात किया है active management and passive management का, ठीक है ना। तो तुम लोग ये बताओ, ये जो active management होता है, is it justified according to EMH? Is active management of portfolio justified according to EMH? सोच के बोलो, <clears throat> जस्टिफाइड है क्यों?
प्रॉफिट इन्वेस्टर्स है, तो जो भी इन्वेस्टर बहुत एक्टिवली मैनेज कर रहा है, वो अपना टाइम, स्किल्स, एक्सपर्टीज सब दे रहा है, प्रॉफिट।
हम्म। फिर से बोलो।
जैसे Efficient Market वो होता है जिसमें large number of profit hungry investors होते हैं, तो जो Active Management कर रहा है पोर्टफोलियो का, वो तो प्रॉफिट कमाने के लिए इतना कर रहा है।
तो प्रॉफिट कमाने के लिए बैठा है, बट मैं ये पूछ रहा हूँ कि क्या ये जस्टिफाइड है Efficient Market Hypothesis के हिसाब से?
जस्टिफाई का मतलब है।
जस्टिफाइड मतलब, अ, जैसे मान ले तू भी सारा इंफॉर्मेशन यूज कर रहा है, मैं भी same level of information use कर रहा हूं, तो अगर मान ले Active Management मैं कर रहा हूं, तो क्या ये जस्टिफाइड है कि भाई मैं एक्सेस रिटर्न कमा पाऊंगा? The answer is no. क्यों नहीं कमा पाऊंगा? क्योंकि अगर मान ले कोई पैसिव में पंद्रह परसेंट का रिटर्न जनरेट कर रहा है फॉर एग्जाम्पल, और मैं Active में बीस परसेंट का रिटर्न जनरेट कर रहा हूं, लेकिन मेरा पांच परसेंट का खर्चा लग जाएगा। खर्चा बोले तो मेरा टाइम, मेरा एक्सपर्टीज, मेरा cost of finding all that information, ठीक है ना। तो बोलता है Active Management से एक्सेस रिटर्न कमाना जरूरी नहीं है अकॉर्डिंग टू EMH, बट लोग तो कमा ही रहे हैं। वो क्यों? क्योंकि उनका स्किल वैसा है। हो सकता है कि वो एक्सेस रिस्क ले रहे हो, बात यहाँ पर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न का हो रहा है, ठीक है ना, ठीक है ना, क्लियर है सबको? हाँ। क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, सुन लेना। दस साल का तुमने रिटर्न एनालाइज किया है, ठीक है, दस साल का तुमने रिटर्न एनालाइज किया है। एनुअल रिटर्न्स जो है, एनुअल रिटर्न्स जो है, माने annual return for consecutive years, consecutive year मतलब समझ गया, पहला साल दूसरा साल, ठीक है ना। Annual return of consecutive years का एक नेगेटिव कोरिलेशन है, ठीक है, नेगेटिव कोरिलेशन है माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव का। इस केस में क्या होगा बताओ? EMH के हिसाब से स्टेटमेंट देना है। Annual return for consecutive years have negative correlation minus point two five. बोलो बोलो कौन सा Form of Efficiency है बताओ। Basically if the annual market returns are negatively correlated तो कौन से, अ, Form of Efficiency आपको लग रहा है कि होगा? Annual market returns negatively correlated मतलब समझा, अगर आज बढ़ रहा है तो कल गिरेगा, फिर बढ़ेगा, फिर गिरेगा। अब बोलो weak form, weak form efficient, weak form inefficient, और कुछ सोचो, मैंने बहुत सारा चीज बताया है। मीन रिवर्जन हो रहा है, ठीक है ना, मीन रिवर्जन हो रहा है तो क्या हो रहा है बेसिकली सोचो।
एक जो तुम लोग बोले हो कि भाई ऊपर नीचे ऊपर नीचे जो हो रहा है उससे हम लोग ट्रेंड एनालाइज कर लिए, उसके बेसिस में ट्रेड डालेंगे तो ये तुम्हारा वीक फॉर्म efficiency को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, ये सही है। और एक क्या हो सकता है, मार्केट ओवर रिएक्ट कर रहा है, मान लो कोई पॉजिटिव न्यूज आया तो जितना से बढ़ना था उससे ज्यादा से बढ़ गया, अब धीरे धीरे गिर रहा है, समझा। फिर कोई नेगेटिव न्यूज आया तो बहुत ज्यादा गिर गया, तो मार्केट ओवर रिएक्ट कर रहा है बोल के। आज, आज जैसे देखो कैसे होगा सेटल, कैसे होगा, मान लो ऐसे बढ़ना था तो बहुत ज्यादा बढ़ गया, फिर हल्का सा गिर रहा है, फिर गिर गया, फिर ऐसे होगा, राइट, फिर वो धीरे धीरे फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर basically this is settling point ना, सेटलिंग पॉइंट तो यही है, ठीक है ना। तब तक और न्यूज आ जाएंगे, तो मार्केट ओवर रिएक्ट है फिर अंडर रिएक्ट कर रहा है, तो ये भी हम लोग एक चीज लिख सकते हैं। तो अगर मार्केट ओवर और अंडर रिएक्ट कर रहा है तो बेसिकली हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि market semi strong form efficient नहीं है, ठीक है। एक क्वेश्चन है, इंडेक्स जो है, इंडेक्स जो है, index is higher on Fridays than on Mondays, ये वाला हम लोग डिस्कस कर ही लिया ऑलरेडी कि अगर इंडेक्स फ्राइडे को हाई है और मंडे को लो है तो मतलब क्या है, वीक फॉर्म इनएफिशिएंट हो गया, तो ट्रेड बैठा सकते हैं, ठीक है। जिसमें ट्रेड क्या बैठेगा, बाय ऑन मंडे। कोई भी कंपनी में अनाउंसमेंट होता है, कोई भी कंपनी में अनाउंसमेंट होता है, अनाउंसमेंट्स अगर होते हैं, कोई भी कंपनी में अगर अनाउंसमेंट्स होते हैं तो तीन महीने लगते हैं रिफ्लेक्ट होने में, समझ गया। हौले हौले हो रहा है तो इनएफिशिएंट है, ठीक है। तो not semi strong form efficient, ठीक है। प्राइसेस जो है, प्राइसेस जो है they are falling, prices are following, prices are falling following a favourable announcement, मतलब अनाउंसमेंट अच्छा है बट फिर भी प्राइसेस गिर रहे हैं, ये भी हम लोग डिस्कस किए क्योंकि रूमर्स पहले से स्प्रेड हो जा रहे हैं, ठीक है ना। तो एक्चुअल में जब डे हो रहा है तब लोग क्या कर रहे हैं, अब तो अनाउंस हो गया, अब तो जो होना था हो गया, अब लोग सेल ऑफ कर रहे हैं। तो हम लोग इसमें क्या बोल सकते हैं, strong form स्ट्रॉन्ग फॉर्म एफिशिएंट क्यों नहीं है? क्योंकि इनसाइडर हो गया ना एक तरीके से। नया अनाउंसमेंट आ रहा है कंपनी के तरफ से, तो कंपनी को पता था बट जनरल पब्लिक को नहीं पता था, तो लोग उसका फायदा उठा रहे थे इनसाइडर ट्रेडिंग का, तो स्ट्रॉन्ग फॉर्म एफिशिएंट नहीं हुआ। एक ऐसा मार्केट जिसमें लोग इनसाइडर ट्रेडिंग नहीं कर पा रहे हैं, that is strong form efficient, इसमें कर पा रहे हैं। ठीक है, is it clear to all of you? Yes और नो बताइए फटाफट से। Is it clear to all of you? Yes और नो? ठीक है, आज फर्स्ट डे था तो मैं थोड़ा देर कम पढ़ा रहा हूं, ठीक है, just hold on for a minute. अब आप लोगों को करना ये है, आज आप लोगों को घर पे जाना है, ठीक है, पूरा इसका मैट रीड करना है, मैट रीड करना है, ठीक है, और इसका बैक क्वेश्चन करना है, मैट रीड करके इसका बैक क्वेश्चन करना है, ठीक है, और चैप्टर्स 12 टू 14 का अब आप लोग वीडियोस देखना चालू करिए। चैप्टर्स 12 टू 14 का अब आप लोग वीडियोस देखना चालू कीजिए। एक क्लास हम लोग, अ, रखते हैं, यहाँ पर कौन-कौन वर्किंग है मेरे को बताना, तो कौन-कौन वर्किंग है हाथ उठाओ, टाइमिंग लिख दो प्लीज फटाफट से अपना एक बार, टाइमिंग लिख दो अपना फटाफट से। 10 ईयर वाला वो एक, अ, इंट्रोडक्शन था, उसमें क्वेश्चन नहीं था कोई। टाइमिंग लिखो अपना फटाफट से ऑफिस का, और अभी लिखना, जो लोग फ्यूचर ज्वाइनीज है वो लोग मत लिखना, अभी अभी क्या टाइमिंग लिखो, जो लोग अभी करेंटली वर्किंग है, फटाफट से यहाँ पर टाइमिंग लिख दो। 12 से 9, 12 से 9, 1 से 9, 10 से 7, 12 से 9, 9:30 से 6:30। एक मिनट हमको लिखने दो, हमको लग रहा है कोई टाइम बच नहीं रहा है। ये सब सब करंट वर्किंग टाइमिंग है ना। प्रथम बंसल, अनुषा, अनुष्का गोयल, फिर है 1 से 9, आकृति का है 10 से 7, 9:30 से 6:30। Pragati Bansal, you are currently working? Pragati Bansal, so is it work from home और work from office? Pragati Bansal 2 days, okay. So I am planning to keep, <clears throat> uh, जैसे उनका 9:30 से है, देखो सैटरडे संडे तो कंपलसरीली क्लास होगा ही होगा, ठीक है, चार-चार घंटे का क्लास होगा ही होगा, क्योंकि उस दिन सब लोग अटेंड कर पाएंगे। और वीकडे में हम लोग क्या करते हैं, uh, let's plan for morning classes, best रहेगा एकदम, ठीक है, मॉर्निंग Classes एकदम Best है। अभी किसी का कॉलेज चल रहा है? हाँ, एग्जाम वाले दिन छोड़ के बोलो ना, एग्जाम वाले दिन वो हम देख लेंगे। मतलब ऐसा कोई है जिसका कॉलेज चल रहा है और कॉलेज का टाइम लिख दो एक बार, अभी जिसका कॉलेज करेंटली चल रहा है जून तक का बात करना, कंपलसरी है और मतलब जाना ही पड़ेगा वैसा, एक बार बैच का बार देख लेंगे तो क्या बेटर रहेगा। मतलब आज एक बार टाइमिंग वगैरह फिर मैं अकॉर्डिंगली रख लूँ। ऐसा कोई है फटाफट से बताइए, कंपलसरी है जाना ही पड़ेगा कॉलेज, अगर मैं सुबह 7 बजे रखता हूं तो 7 A M.
तो तुम मत आ। बेचारा लोग का ऑफिस की वजह से अटेंड नहीं, आज जो जिस लोग तुम होगा, तुम कहाँ रहता है? तो क्या हुआ, कॉलेज कैसे आता है? तो आओ अब क्लास में, सुबह आएगा तो फ्रेश माइंड से पढ़ पाएगा। ऐसा कोई नहीं है ना, वर्किंग वर्किंग लोग का ही मेन है, और कॉलेज रिलेटेड किसी का भी कोई दिक्कत नहीं है ना। तो वीकडे में ये हम डिसाइड करेंगे, वीकडे में वीकडे में हम लोग सुबह करेंगे क्लास, ठीक है, और वीकेंड पे प्लीज मैं अपने हिसाब से क्लास रखूंगा, डे टाइम में ही रहेगा, ऐसा ही रहेगा, ठीक है। तो हम लोग ट्राई करेंगे रेगुलर क्लास करने का, बट अभी आप लोग का टारगेट ये है कि Excel बेसिक्स पूरा कवर करिए। जो लोग को भी Excel बेसिक्स नहीं आ रहा है, माने जो लोग को वीक है, Excel बेसिक्स पूरा कवर कीजिए। चैप्टर्स 12 टू 14 का पूरा आप रिकॉर्डेड सेट कंप्लीट कीजिए और इसमें हम लोग काम करेंगे आगे, ठीक है ना। ओके, नाउ जैसे आज मैंने चैप्टर नंबर वन कराया है, नेक्स्ट अब हम लोग चैप्टर नंबर टू पे मूव ऑन करेंगे, ठीक है। चैप्टर नंबर, मैं वीकेंड्स जो है ना, वीकेंड्स पे मैं मेजरली डाउट्स एंड रिवीजन के लिए रख रहा हूं, ताकि जो मेजर मेजर Classes है वो सब लोग अटेंड कर पाएंगे, ठीक है ना। और जो कॉन्सेप्ट एक्सप्लेनेशन है, जो अगर मान लो किसी का एक दो जन का मिस भी हो जाएगा तो वो लोग फिर वो सेम डे में बैकअप भी अपलोड कर दूंगा, ठीक है ना, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। ओके, थैंक यू। तो timing is decided, thank you.